हेलो मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से Doubtnut की लाइव क्लास में। तो गुड मॉर्निंग टू एवरीवन। बच्चों, आज हम संबंध एवं फलन का पांचवें नंबर का लेक्चर देखने जा रहे हैं, जिसमें बच्चों मैं आपको फलन क्या होता है, फलन के प्रांत, परिसर और सहप्रांत क्या होते हैं, इनके बारे में बताऊंगा। उसके अलावा बच्चों कौन कौन से प्रकार के फलन होते हैं इसके बारे में मैं आपको बताऊंगा, तथा इसके अलावा मैं बच्चों आपको वास्तविक मान फलन के बारे में बताऊंगा, अर्थात हम किसी बिंदु पर फलन का मान ज्ञात करना भी सीखेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये टॉपिक हम आज की क्लास में पढ़ने वाले हैं। अब जल्दी से सभी बच्चे थम्स अप करेंगे सो that मुझे पता लग सके कि आप लोगों ने ज्वाइन कर लिया है। जल्दी से जल्दी सही बच्चे थम्स अप करिए। तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काफी बच्चों ने ज्वाइन कर लिया है। अब है अंशिका, आंचल, रवीश, सत्यम, मनोज कुमार। बेटा आज की ये जो क्लास होने वाली है ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है, इसलिए आपको लास्ट तक मेरे साथ बने रहना है। चाहे कितना ही इंपॉर्टेंट काम क्यों ना हो, उस काम को अब आप थोड़ी देर के लिए रख दीजिए। जो आज आपकी क्लास होने वाली है ये बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास होने वाली है। काफ़ी बच्चों को फलनों के प्रांत और परिसर निकालना अभी भी नहीं आता है, उनको मैं सबसे पहले फलन का प्रांत और परिसर निकालना सिखवाऊंगा। उसके पश्चात बच्चों हम आगे के क्वेश्चंस को कंटिन्यू करेंगे। ठीक है, ओके रौनक बेटा, वकील, नीरज, नागार्म, अनूप, ज्योति, मानसी, दीपक, काफी बच्चों ने ज्वाइन कर लिया। तो चलिए बच्चों स्टार्ट करते हैं आपकी आज की क्लास को। सबसे पहले बच्चों मैं आपको ये बता देता हूं कि हमने इस अध्याय में अभी तक कौन-कौन से टॉपिक पढ़ लिए हैं। ठीक है, अब बात करते हैं बच्चों इस अध्याय के टॉपिक्स के बारे में। तो देखो इस अध्याय में सबसे पहले हमने पढ़ा था समुच्चय के बारे में कि समुच्चय क्या होता है, कैसे निरूपित किया जाता है, उपसमुच्चय क्या होता है, घात समुच्चय क्या होता है, सार्वत्रिक समुच्चय क्या होता है, समुच्चयों पर संक्रियाएं कैसे लगाते हैं, ये सारी बातें हमने यहाँ पर की थी। इसके पश्चात बच्चों मैंने आपको संबंध के बारे में बताया और पिछली क्लास तक हमने संबंध के बारे में ही जाना था कि संबंध क्या होता है, समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल क्या होता है, संबंध का प्रांत, सहप्रांत तथा परिसर क्या होते हैं, संबंधों के प्रकार क्या होते हैं, ये सारी बातें हमने पिछली क्लास तक कर ली थी। ठीक है, अब बच्चों आज से हम आरंभ करने जा रहे हैं फलन को, और फलन में सबसे पहले हम लोग समझेंगे कि फलन होता क्या है।
उसके पश्चात मैं आपको फलन का प्रांत, सहप्रांत तथा परिसर निकालना सिखाऊंगा। उसके बाद हम फलनों के प्रकार देखेंगे, फिर उसके बाद हम फलनों का संयोजन देखेंगे और फिर बच्चों हम किसी फलन का प्रतिलोम निकालना सीखेंगे। ओके, ठीक है बेटा शुभम बेटा, हम स्वतुल्य सममित और संक्रामक पर एक शॉर्ट रिवीजन भी कर लेंगे। ओके, बट आज की क्लास में नहीं करेंगे क्योंकि आज की क्लास में हमें फलन पढ़ना है। ठीक है, लास्ट में जब ये अध्याय समाप्त हो जाएगा उसके बाद हम कर लेंगे शॉर्ट रिवीजन। ठीक है, उसके बाद एक टॉपिक और है द्विआधारी संक्रियाएं, ये भी बच्चों आप लोग इस अध्याय के अंतर्गत पढ़ोगे। ठीक है, अब आज हम सबसे पहले पढ़ेंगे फलन कि फलन क्या होता है। उसके पश्चात हम फलन का प्रांत, सहप्रांत व परिसर निकालना सीखेंगे। फिर लास्ट में बच्चों मैं आपको फलनों के प्रकार बताऊंगा। ठीक है, अब बच्चों आज की क्लास में हम काफ़ी सारी क्विज भी करने वाले हैं। ठीक है, तो इसलिए मैं आपसे कह रहा हूं कि आज की क्लास बहुत महत्वपूर्ण है। मैं भी आपको काफ़ी सारे क्वेश्चन करवाऊंगा आज की क्लास में और आपसे क्वेश्चन भी ज़्यादा पूछूंगा। ठीक है, तो साथ की साथ बच्चों आपकी प्रैक्टिस भी हो जाएगी, तो इसलिए मेरे साथ लास्ट तक बने रहिएगा, बहुत आनंद आएगा बच्चों आपको आज की क्लास में। ठीक है, लास्ट तक बच्चों बने रहना है आपको, चाहे कितना भी इंपॉर्टेंट काम हो उस काम को पीछे छोड़ दो, मेरे साथ आज बने रहो बस। ठीक है, तो देखो बच्चों आपके सामने आ गई आज की पहली क्विज, तो तैयार हो जाइए सभी बच्चे पहली क्विज के लिए। तैयार हो जाइए सभी बच्चे पहले क्विज के लिए। ये रहा बच्चों आपके पास पहले क्विज का पहला प्रश्न। यदि r बराबर दो कॉमा दो, तीन कॉमा तीन, चार कॉमा तीन, दो कॉमा चार है तो r का प्रांत क्या होगा? चार विकल्प आपके सामने हैं, आपको बताना है कौन सा विकल्प सही होगा। प्रांत बताइए संबंध r का। बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब जैसा कि बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि संबंध आर में उपस्थित क्रमित युग्मों के प्रथम घटकों के समुच्चय को हम संबंध आर का प्रांत कहते हैं और द्वितीय घटकों के समुच्चय को हम संबंध आर का परिसर कहते हैं। तो यहां पर प्रांत देखो क्या हो जाएगा, प्रांत हमारे पास हो जाएगा प्रथम घटकों का समुच्चय। तो देखो एक दो है, एक तीन है, एक चार है, तो दो कॉमा तीन कॉमा चार ये हो जाएगा आर का प्रांत। तो कौन सा विकल्प सही हो गया? विकल्प बी बच्चों हमारे पास सही हो जाएगा। ठीक है, तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काफी बच्चों ने विकल्प बी बताया है और उनका सही भी है। सत्यम का, मनोज कुमार का, रौनक का, शुभम गुप्ता का, रविश का, प्रतिमा का, काफी बच्चों का सही है आंसर। ओके बेटा, अब बच्चों हम लोग आरंभ करते हैं अपनी आज की क्लास को, ठीक है। आज की क्लास को बच्चों अब हम लोग आरंभ करने वाले हैं। अब सबसे पहले समझते हैं फलन होता क्या है, ठीक है। फलन को बच्चों सबसे पहले हम समझते हैं। तो बच्चों आपने पिछली क्लास तक संबंध पढ़ा था। क्या होता है संबंध? संबंध समुच्चय ए से समुच्चय बी के कार्तीय गुणनफल का एक उपसमुच्चय होता है। भाई ए से बी में संबंध, संबंध क्या होता है? ए से बी में संबंध ए क्रॉस बी का एक उपसमुच्चय होता है। ये मैंने आपको बताया था पिछली क्लास में, ठीक है। अब फलन क्या होता है? तो बच्चों फलन जो होता है ना, वो एक विशेष प्रकार का संबंध होता है। क्या होता है फलन? फलन एक विशेष प्रकार का संबंध होता है जिसमें समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव समुच्चय बी के केवल और केवल एक अवयव से जुड़ा होता है, उसे हम फलन कहते हैं। समझ में आया आपको? नहीं आया समझ में? घबराने की बात नहीं है। मैं आपको इसको एक बहुत ही सॉलिड उदाहरण के द्वारा समझाता हूं। देखो बच्चों, मान लो मेरे पास कोई समुच्चय ए है और ये समुच्चय ए है पुत्रों का समुच्चय, ठीक है। समुच्चय ए मेरे पास पुत्रों का समुच्चय है। मान लो मेरे पास चार पुत्र हैं। पुत्र को अंग्रेजी में बॉय बोला जाता है ना, तो मान लो मेरे पास एक बी वन है, एक बी टू है, एक बी थ्री है और एक बच्चों मेरे पास बी फोर है। चार मेरे पास लड़के हैं, ठीक है। और बी समुच्चय बच्चों माताओं का समुच्चय, बी समुच्चय क्या मेरे पास? माताओं का समुच्चय। अब माताओं को अंग्रेजी में मदर बोला जाता है, तो ये मेरे पास मान लो एम वन, एम टू और एम थ्री है, तीन माताएं हैं, ठीक है। अब यहां पर बच्चों यदि हम देखें तो देखो कुछ इस प्रकार से है, ए ये है, बी है, तीर आरेख से व्यक्त करता हूं उनको, ठीक है। यहां पर है हमारे पास B one, B two, B three, B four. यहां पर हमारे पास है M one, M two, M three. अब बच्चों संसार भर में जितने भी पुत्र हैं उनकी माताएं तो जरूर होगी। भाई संसार भर में जितने भी पुत्र हैं उनकी माताएं जरूर होंगी। इसका मतलब समुच्चय ए में जितने भी अवयव हैं उनका समुच्चय बी के अवयव के साथ रिश्ता जरूर होगा। समुच्चय ए में जितने भी अवयव हैं उनका समुच्चय बी के किसी ना किसी अवयव के साथ रिश्ता जरूर होगा, ठीक है। अब देखो हो सकता है बी वन की माता एम वन हो, बी टू की माता एम थ्री हो, ठीक है, बी थ्री की माता एम टू हो और बी फोर की माता भी एम टू हो, ऐसा हो सकता है। देखो एक पुत्र, दो पुत्रों की एक माताएं हो सकती हैं, ठीक है, परंतु बच्चों एक पुत्र की दो माताएं नहीं हो सकती, एक पुत्र की दो माताएं नहीं हो सकती हैं। तो ये क्या है बच्चों, एक फलन है, ठीक है, ये एक फलन है। तो इस प्रकार के संबंध को हम फलन कहते हैं। यहां पर देखो समुच्चय का प्रत्येक अवयव समुच्चय बी के अवयवों से जुड़ा हुआ है और प्रत्येक अवयव का केवल और केवल एक के साथ संबंध है, दो के साथ संबंध नहीं है। बी वन का एम वन के साथ संबंध है ओनली, बी टू का एम थ्री के साथ संबंध है, बी थ्री का ओनली एम टू के साथ संबंध है, बी फोर का एम टू के साथ संबंध है केवल, तो केवल एक के साथ संबंध है। तो इस प्रकार के संबंध को ही बच्चों फलन कहा जाता है, ठीक है। तो फलन की यदि आप परिभाषा देखना चाहोगे तो फलन की परिभाषा होती है समुच्चय ए से समुच्चय बी का संबंध एफ एक फलन कहलाता है यदि समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का, देखो एक इंपॉर्टेंट शब्द यहां पर आया, प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक और केवल एक प्रतिबिंब होता है। प्रतिबिंब का मतलब क्या है? प्रतिबिंब का मतलब है कनेक्शन, जिससे रिश्ता है। जैसे बी वन का कनेक्शन एम वन से है ना, तो इसका मतलब है बी वन का प्रतिबिंब है एम वन, और एम वन का यदि मैं आपसे पूर्व प्रतिबिंब पूछूं तो पूर्व प्रतिबिंब हो जाएगा बी वन, ठीक है। तो यहां पे मैं लिख देता हूं बी वन का प्रतिबिंब एम वन है और एम वन का पूर्व प्रतिबिंब, मतलब एम वन कहां से आया है, बी वन से, तो एम वन का पूर्व प्रतिबिंब है बी वन। ओके बच्चों, तो फलन क्या होता है? फलन समुच्चय ए से समुच्चय बी में एक विशेष प्रकार का संबंध होता है जिसमें समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी के साथ कनेक्शन भी होता है और केवल और केवल एक अवयव के साथ कनेक्शन होता है, उसे हम फलन कहते हैं। तो समझ में आया सही बच्चों को फलन क्या होता है? नहीं आया, घबराने की बात नहीं है, हम कुछ उदाहरणों के द्वारा इसको समझते हैं। जैसे कि बच्चों ये मेरे पास समुच्चय ए से समुच्चय, मान लो समुच्चय ये मेरे पास में एम है, ठीक है, और ये मेरे पास समुच्चय एन है, तो ये एम से एन में मेरे पास एक संबंध आर है।
ठीक है बच्चों, अब क्या ये एक फलन है, इसकी बच्चों हम लोग जांच करते हैं। तो समुच्चय ए से समुच्चय बी में कोई संबंध फलन तभी होता है जब समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव समुच्चय बी के केवल और केवल एक अवयव से जुड़ा हो। तो यहां पर देखो ए, पहले देखो चारों का कनेक्शन है, मतलब पहली शर्त तो यहां पर पूरी हो गई। अब ए किससे जुड़ा हुआ है, पी से, बी किससे जुड़ा हुआ है, क्यू से, सी किससे जुड़ा हुआ है, क्यू से, डी किससे जुड़ा हुआ है, आर से। मतलब प्रत्येक अवयव केवल और केवल एक ही चीज से जुड़ा हुआ है। इसका मतलब बच्चों ये एक फलन है, तो ये फलन है। ठीक है, समझ में आया आप लोगों को? आया बच्चों आपको समझ में कि क्यों ये एक फलन है? बताइए बच्चों मुझे कि आपको समझ में आया या नहीं आया कि क्यों ये फलन है? बताइए बच्चों, बताइए। हाँ, एम का भाई समुच्चय एम के दो अवयवों का एक प्रतिबिंब हो सकता है, परंतु एक अवयव के दो प्रतिबिंब नहीं हो सकते। ठीक है, दो अवयवों का एक प्रतिबिंब हो सकता है, परंतु एक अवयव के दो प्रतिबिंब नहीं हो सकते। ओके बच्चों, क्लियर है? बहुत बढ़िया। चलो एक और उदाहरण देखते हैं, ये वाला। अब यहां पर देखो समुच्चय ए बी सी डी चारों जुड़े हुए हैं, बट देखो ए का पी के साथ है, ये तो सेटिस्फाई कर रहा है। बी को देखो, बी बच्चों क्यू से भी जुड़ा हुआ है और बी आर से भी जुड़ा हुआ है। यहां पर बी के दो प्रतिबिंब हैं और बी के दो प्रतिबिंब हैं, इसलिए बच्चों ये एक फलन नहीं है। ठीक है, तो ये फलन नहीं है। इसी प्रकार का प्रश्न बच्चों आपके पेपर में आएगा, एक अंक में ऐसा ही प्रश्न आता है, आपसे पूछेगा कि दिया गया संबंध फलन है या नहीं है, तो आपको इसी तरीके से चेक करके बताना है कि फलन है या नहीं है। ठीक है, तो ये फलन नहीं है। हाँ बच्चों ये फलन नहीं है। तो मजा आ रहा है ना सही बच्चों को? मजा आ रहा है ना? आ गया, क्लियर है? बहुत अच्छे। अब बच्चों ये तीसरा है, आप मुझे ये बताइए कि ये फलन है या नहीं है। अब मैं आपसे पूछता हूं, ये बताइए, देखते हैं कौन बच्चा सबसे पहले इसका आंसर बताता है।
बताइए ये Function है या नहीं है? कालू, कालू ने सबसे पहले बताया नहीं है, मनोज ने भी बताया, उसके बाद काफी बच्चों ने बताया है उसके बाद कि नहीं है। ठीक है, क्यों नहीं है? इसलिए नहीं है क्योंकि बी का कोई भी प्रतिबिंब उपस्थित नहीं है। भाई बी किसी से जुड़ा हुआ नहीं है और हम बी को छोड़ नहीं सकते फलन के अंतर्गत, तो ये बच्चों फलन नहीं है। ठीक है, ये हमारा फलन नहीं है। ओके, अब मुझे ये बताइए कि क्या ये एक फलन है? बताइए बच्चों कि क्या ये एक फलन है? बताइए मुझे जल्दी से। बच्चे कह रहे हैं हाँ है सर, है है। तो बच्चों आपका आंसर बिल्कुल सही है, हाँ ये फलन है। क्यों? देखो पहली शर्त क्या है, समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का कनेक्शन होना जरूरी है, तो है। उसके अलावा केवल एक कनेक्शन होना जरूरी है, तो ए का केवल पी है, बी का केवल क्यू है, सी का केवल आर है, तो दोनों शर्तें पूरी हो रही हैं तो फलन है। अब चाहे हमारे पास बी समुच्चय में कोई अवयव छूट ही क्यों ना रहा हो, हमें उससे मतलब नहीं है। ठीक है, हमें मतलब केवल समुच्चय ए से होता है फलन के अंतर्गत। ठीक है बच्चों, तो ये एक फलन है। ओके, ऑल क्लियर? क्लियर प्रत्येक बच्चे को? बहुत बढ़िया। अब बच्चों मेरे पास यहां पर एक क्वेश्चन है कि मान लीजिए कि n प्राकृत संख्याओं का समुच्चय है और n पर परिभाषित एक संबंध r इस प्रकार है, r बराबर x comma y, y बराबर दो एक्स, जहां पर x comma y belongs कर रहे हैं n में। अब आपको ये बताना है कि क्या यह संबंध एक फलन है, ये बच्चों आपको बताना है। ठीक है, तो देखो इसको बताने के लिए हम सबसे पहले बनाएंगे एक टेबल। ओके, यहां पर एक तरफ लिखेंगे हम x का मान, एक तरफ लिखेंगे हम y का मान। तो देखो x और y क्या है, प्राकृत संख्या है। प्राकृत संख्या एक से आरंभ होती है। जब आप x बराबर एक डालोगे y की जगह दो मिलेगा, दो डालोगे आपको चार मिलेगा, तीन डालोगे आपको छह मिलेगा, चार डालोगे आपको आठ मिलेगा, पांच डालोगे आपको दस मिलेगा, छह डालोगे आपको बारह मिलेगा, सात डालोगे आपको चौदह मिलेगा, और इसी प्रकार से ये आगे चलता चला जाएगा। ठीक है, तो मुझे बच्चों आप लोग ये बताइए कि क्या ऐसा कोई मान है x का जो कि यहां पर नहीं रखा जा सकता हो, ऐसा कोई भी मान नहीं है। हम x की जगह कुछ भी रख सकते हैं, मतलब यहां पर पूरा की पूरा प्राकृत संख्याएं आ जाएंगी। इसका मतलब प्राकृत संख्याओं के समुच्चय के प्रत्येक अवयव का कनेक्शन है। तो पहली शर्त तो पूरी हो गई। दूसरी शर्त, क्या किसी अवयव का एक से ज्यादा अवयव के साथ कनेक्शन है? तो ऐसा भी यहां पर नहीं है भाई, एक का दो के साथ, दो का चार के साथ, तीन का छह के साथ है, चार का आठ के साथ है, पांच का दस के साथ है, छह का बारह के साथ, सात का चौदह के साथ। ऐसा तो नहीं है कि पांच का बारह के साथ भी हो, नहीं है ना ऐसा। तो इसका मतलब केवल और केवल एक प्रतिबिंब भी है। तो इसका मतलब बच्चों ये आर एक फलन है। आर क्या है? एक फलन है। ठीक है, क्लियर, बहुत अच्छे। अब बच्चों हम लोग एक क्वेश्चन और देखते हैं। तो ये भी एक क्वेश्चन है कि निम्नलिखित संबंधों में से प्रत्येक का निरीक्षण कीजिए तथा बताइए कि क्या यह एक फलन है अथवा नहीं है। ठीक है, तो यहां पर आर में मुझे दे रखा है दो कॉमा एक, तीन कॉमा एक, चार कॉमा दो। सबसे बेटर है आप इस तरीके से तीर आर एक द्वारा इसको समझो। ठीक है, तो ए और बी दो समुच्चय हो गए, यहां पर है दो, तीन और चार। प्रथम घटकों का समुच्चय ही ए समुच्चय होता है और द्वितीय घटकों का समुच्चय बी समुच्चय होता है। तो एक और दो। अब देखो यहां पर दो किसके साथ जुड़ा हुआ है? दो जुड़ा हुआ है एक के साथ, तो दो का कनेक्शन हो गया एक के साथ। ठीक है, तीन भी एक के साथ जुड़ा हुआ है, तीन भी एक के साथ जुड़ गया, चार दो के साथ जुड़ा हुआ है। अब आप लोग ही मुझे बताओ कि क्या ये एक फलन है? क्या बच्चों ये एक फलन है? मुझे बताइए आप लोग। देखो दो का केवल एक के साथ है, तीन का केवल एक के साथ है, चार का केवल दो के साथ है। तो प्रत्येक अवयव का संबंध है और केवल एक के साथ है, तो इसका मतलब ये फलन है। ठीक है, इसी प्रकार दूसरे वाले में देखो, अब दूसरे वाले का देखो, यहां पर आ जाएगा दो तीन चार, यहां पर है दो तीन चार। अब देखो दो का दो के साथ है और दो का चार के साथ भी है, तीन का तीन के साथ है और चार का चार के साथ है। अब यहां पर देखो प्रत्येक अवयव का कनेक्शन तो है, परंतु दो का दो के साथ कनेक्शन है और इसलिए बच्चों ये फलन नहीं है, फलन नहीं है। ठीक है, केवल एक के साथ कनेक्शन होना चाहिए था तभी फलन होता। ओके, अब तीसरे वाले को देखते हैं। तीसरे वाला यहां पर ये एक समुच्चय, ये दूसरा समुच्चय, एक दो तीन चार पांच छह, एक दो तीन चार पांच और छह। यहां पर मेरे पास क्या है? दो तीन चार पांच छह सात, दो तीन चार पांच छह सात, ये है। ठीक है, अब यहां पर देखो एक का दो के साथ है, दो का तीन के साथ है, तीन का चार के साथ, चार का पांच के साथ, पांच का छह के साथ, छह का सात के साथ है। तो प्रत्येक अवयव का है और केवल केवल एक के साथ है, तो इसका मतलब ये फलन है। ठीक है बच्चों, ये क्या है, एक फलन है। तो इस प्रकार से आप जांच करोगे कि क्या दिया गया संबंध फलन है या नहीं है। तो कर लेगा प्रत्येक बच्चा जांच, कर लेगा। बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। अब बच्चों हम बात करते हैं किसी बिंदु पर फलन के मान की, कि कैसे हम किसी बिंदु पर फलन का मान ज्ञात करेंगे। तो इसके लिए आपको क्या करना है, इसके लिए आपको उस बिंदु को फलन के अंतर्गत रख देना है और उससे जो आपको मान प्राप्त होगा वही उस बिंदु पर फलन का मान होगा। जैसे कि यहां पर मेरे पास एफ ऑफ एक्स बराबर दिया गया दो एक्स माइनस पांच। आपको बच्चों इस फलन का मान x बराबर जीरो पर ज्ञात करना है। ठीक है, तो x बराबर जीरो पर f of zero बराबर हो जाएगा दो गुणा। अब आपको क्या करना है, आपको जहां जहां x नजर आ रहा है वहां पर जीरो को रख दो, क्योंकि यहां पर x का काम जीरो कर रहा है। ठीक है, तो x की जगह जीरो रखा, ये माइनस का पांच, तो यहां पर f of zero बराबर आ गया माइनस पांच। ठीक है बच्चों, f of zero बराबर क्या आ गया, माइनस पांच आ गया। इसी प्रकार यदि आप f of सात का मान देखोगे तो x की जगह पर सात रख दो, तो x बराबर सात पर यह हो जाएगा दो गुणा सात माइनस पांच। अब ये हो गया सात दूनी चौदह, चौदह में से पांच गए तो नौ आ गया। तो एफ ऑफ सात का मान कितना आ गया, नौ आ गया। जैसा कि मैं देख रहा हूं काफी बच्चों ने आंसर सही बताया, सत्यम, रौनक, मनोज, काफी बच्चों ने सही आंसर बताया, बहुत अच्छे बच्चों। अब आप लोग मुझे एफ ऑफ माइनस तीन का मान बताओ कितना होगा। आपको क्या करना है, आपको x की जगह पर माइनस तीन रखना है, तो ये हो जाएगा मेरे पास दो गुणा माइनस तीन माइनस पांच। तो बताइए कितना आंसर होगा। जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काफी बच्चों ने माइनस ग्यारह बताया है और ये आंसर बिल्कुल सही है, माइनस ग्यारह ही होगा। देखो माइनस छह माइनस पांच माइनस ग्यारह, ठीक है, तो एफ ऑफ माइनस तीन का मान कितना आ जाएगा बच्चों, माइनस ग्यारह आ जाएगा। ओके, ऑल क्लियर? क्लियर प्रत्येक बच्चे को? बहुत बढ़िया बच्चों, बहुत बढ़िया। ठीक है, अब एक ये क्वेश्चन है, ये आपके होमवर्क के लिए, ठीक है, आप इसको घर पर ट्राई करिएगा।
आपको T of zero, T of अट्ठाईस, टी ऑफ माइनस दस और सी का मान ज्ञात करना है जब टी ऑफ सी बराबर हो 212 के। और संबंध बच्चों आपको ये दे रखा है टी ऑफ सी बराबर नौ बटे पांच सी प्लस में बत्तीस। ठीक है, कर लेंगे। ठीक है बच्चों, अब बच्चों समय हो गया है आपकी आज की दूसरी क्विज का। ठीक है, तो तैयार हो जाएंगे सभी बच्चे आज की दूसरी क्विज के लिए। आपके सामने आ रहा है दूसरी क्विज का क्वेश्चन। तैयार हैं? तो चलिए बच्चों, ये रही आपकी आज की दूसरी क्विज। आपको एक समुच्चय ए दे रखा है, समुच्चय बी दे रखा है, तो आपको बताना है कि कौन सा समुच्चय ए से बी में एक फलन है। हाँ मनोज बेटा, वो क्वेश्चन क्लास इलेवेंथ का था। अभी हम लोग फलन का क्लास इलेवेंथ का ही रिवीजन कर रहे हैं। class 12th में तो फलनों के प्रकार हैं। पहले क्लास इलेवेंथ तो आए बच्चों को, तभी तो ट्वेल्थ पढ़ाएंगे। क्लास इलेवेंथ आना बहुत ज़्यादा जरूरी, इसलिए बच्चों आपके टीचर ने आपको बार बार कहा होगा क्लास इलेवेंथ में कि क्लास इलेवेंथ को अच्छे से पढ़िए। तो बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। ठीक है, अब देखते हैं सबसे पहले ऑप्शन को। तो जैसा मैंने आपको बताया तीर आरेख बनाओ, आंसर आ जाएगा। तो ए बी सी समुच्चय ए के अंदर, बी के अंदर है एक और दो। अब यहां पर देखो एक का कनेक्शन एक से है, सी का कनेक्शन दो से है, बी का कनेक्शन ए से एक से है, ए का कनेक्शन दो से है। तो यहां पर देखो ए के दो कनेक्शन है, इसका मतलब ये फलन नहीं है। ठीक है, यहां पर आ जाओ, ए बी सी एक और दो। अब ए का दो से है, बी का एक से है, सी का दो से है, प्रत्येक अवयव का है और केवल एक के साथ, तो ये बच्चों आपका फलन है। ठीक है, सी को देखो, ए बी सी एक और दो, ए का एक के साथ, बी का दो के साथ, सी का तो कोई कनेक्शन ही नहीं है, तो ये भी फलन नहीं है। ठीक है, डी इनमें से कोई नहीं, नहीं बी ऑप्शन सही है। ठीक है, तो कौन सा ऑप्शन सही हो गया बच्चों? बी ऑप्शन। क्लियर है, बी विकल्प बच्चों सही होगा। तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काफी बच्चों का आंसर बिल्कुल सही है। अनूप, आंचल, मानसी, अश्विनी, वेनस, रौनक, मनोज, काफी बच्चों का आंसर सही है, रवीश, ठीक है। अब बच्चों हम लोग बात करते हैं फलन के प्रांत, सहप्रांत और परिसर के बारे में, ठीक है। तो अब हम बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक आरंभ करने जा रहे हैं। ओके बच्चों, तो फलन का प्रांत क्या होता है, परिसर क्या होता है और सहप्रांत क्या होता है, इसको ध्यान से समझिएगा। तो मान लो बच्चों ये मेरे पास समुच्चय एम से समुच्चय एन में एक फलन है, ठीक है, कुछ इस प्रकार का हमारे पास फलन है। फलन है बच्चों ये बिल्कुल है। अब देखो यहां पर समुच्चय एम में जितने भी अवयव हैं उन सभी अवयवों को बोलते हैं बच्चों हम फलन का प्रांत। क्या बोलते हैं उसे? हम फलन का प्रांत बोलते हैं, ठीक है। और समुच्चय एन में जितने भी अवयवों का कनेक्शन समुच्चय एम के अवयवों के साथ है उनके समुच्चय को हम बोलते हैं फलन का परिसर, ठीक है। तो यहां पर प्रांत क्या हो जाएगा? प्रांत हो जाएगा बच्चों आपका ए, बी, सी और डी, ठीक है। और बात करें परिसर की तो परिसर हो जाएगा बच्चों आपका पी, क्यू और आर, ठीक है बच्चों, ये परिसर होगा। प्रांत क्या होता है? प्रांत होता है समुच्चय एम के सभी अवयवों का समुच्चय, उसे हम प्रांत कहते हैं। और परिसर होता है समुच्चय एन के वे सभी अवयव जिनका समुच्चय एम के अवयवों के साथ कनेक्शन है, उनके समुच्चय को हम फलन का परिसर कहते हैं, ठीक है। और जो ये समुच्चय एन है इसे हम फलन का सहप्रांत कहते हैं। तो सहप्रांत हो जाएगा आपका समुच्चय एन। ओके बच्चों, सहप्रांत क्या हो जाएगा आपका? समुच्चय एन हो जाएगा। तो यदि हम फलन के प्रांत की परिभाषा देखें तो फलन के प्रांत की परिभाषा होगी फलन y बराबर f of x के लिए x के वे सभी संभव मान जिनके लिए फलन परिभाषित है फलन का प्रांत कहलाता है, ठीक है। तो x के वे सभी संभव मान जिनके लिए फलन परिभाषित है फलन का प्रांत कहलाता है। और फलन के परिसर की परिभाषा होगी कि y बराबर f of x के लिए इसके प्रांत के सभी मानों को फलन में रखने से प्राप्त मानों का समुच्चय फलन का परिसर कहलाता है, ठीक है। तो जैसा कि यहाँ पर आप देख रहे हो कि ये x के मान थे, तो इन सभी के लिए फलन परिभाषित है, तो इन सभी मानों का समुच्चय फलन का प्रांत है। और इन मानों को फलन के अंदर रखने से जो प्राप्त मान है मुझे, उनके समुच्चय को हम फलन का परिसर कहते हैं। सहप्रांत सदैव समुच्चय भी होगा, हाँ बच्चों सदैव भी होगा समुच्चय, ठीक है, ओके। तो ये हो जाता है फलन का परिसर। और फलन का सहप्रांत क्या होता है? फलन का सहप्रांत होता है समुच्चय बी।
यदि हमारा ए से बी में फलन परिभाषित है तो यदि कोई फलन एफ ए से बी में परिभाषित है तो ये जो बी होता है ये होता है फलन का सहप्रांत, ये होता है प्रांत, और बी के वो अवयव जो कि ए से जुड़े होते हैं उनके समुच्चय को हम परिसर कहते हैं। ठीक है। अच्छा बच्चों, यहां पर आपको एक चीज ये भी याद रखनी है कि सहप्रांत जो होता है, ठीक है, या फिर हम ऐसा बोलें परिसर जो होता है वो सहप्रांत का उपसमुच्चय होता है। ठीक है, परिसर सहप्रांत का एक उपसमुच्चय होता है। ओके बच्चों, तो ये थे फलन के प्रांत, सहप्रांत और परिसर। ठीक है, अब यहां पर मेरे सामने कुछ क्वेश्चन दिए गए हैं, आपको यहां पर यह बताना है कि क्या ये फलन है, और यदि फलन है तो उनके परिसर ज्ञात कीजिए। ठीक है, तो यहां पर देखो पहला ये है, सबसे पहले तीर आरेख बनाऊंगा। ये मान लो समुच्चय ए है, ये समुच्चय बी है। तो यहां पर है दो है, पांच है, आठ है, ग्यारह है, चौदह है और सत्रह है। ठीक है, यहां पर एक ही है और कुछ नहीं है। ठीक है, अब यहां पर देखो बच्चों, दो भी एक से जुड़ा है, पांच भी एक से जुड़ा है, आठ भी एक से जुड़ा है, ग्यारह भी एक से जुड़ा है, चौदह भी एक से जुड़ा है, सत्रह भी एक से जुड़ा है। तो प्रत्येक अवयव का कनेक्शन है, बिल्कुल है। उसके अलावा केवल एक कनेक्शन है, बिल्कुल है। तो इसका मतलब ये फलन है। अब इसका प्रांत क्या होगा? प्रांत होगा समुच्चय ए। ठीक है, यानी कि दो, पांच, आठ, ग्यारह, चौदह और सत्रह, ये हो जाएगा इसका प्रांत। अब बात करें परिसर की, तो परिसर क्या होगा भाई, किससे जुड़ा हुआ है? केवल एक के साथ, तो ये हो जाएगा इसका परिसर। ठीक है, केवल एक के साथ जुड़ा हुआ है तो ये बच्चों इसका परिसर हो जाएगा। ओके, तो ऐसे हम फलन का प्रांत और परिसर ज्ञात करते हैं। ओके, अब आप लोग मुझे ये बताइए कि दूसरा वाला फलन है या नहीं है, पहले मुझे ये बताइए सेकंड वाला फलन है या नहीं है, और यदि फलन है तो उसका परिसर क्या होगा। तो यहां पर देखो, यहां तो दिए हुए दो, चार, छह, आठ, दस, बारह और चौदह, यहां पर है एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह, सात। दो का है एक के साथ, चार का है दो के साथ, तीन का छः का है तीन के साथ, आठ का चार के साथ, दस का पाँच के साथ, बारह का छः के साथ, चौदह का सात के साथ है। तो बताओ क्या ये फलन है? बिल्कुल है, ये बच्चों फलन है। ठीक है, और इसका परिसर क्या होगा? इसका परिसर हो जाएगा एक से लेकर के सात तक। परिसर है इसका एक, दो, तीन, चार, पाँच, छह और सात। और प्रांत क्या है? दो, चार, छह, आठ, दस, बारह, चौदह, ये इसका प्रांत है। ठीक है, क्लियर। अब आप लोग मुझे ये बताइए कि तीसरा वाला फलन है या नहीं है।
तीसरा फलन है या नहीं है? हाँ बेटा ये फ्री क्लास है। तो बच्चे कह रहे हैं सर फलन नहीं है। हाँ बेटा बिल्कुल ये फलन नहीं है, क्योंकि एक का देखो तीन के साथ भी और पांच के साथ भी, तो ये फलन नहीं है। ओके, तो आपको समझ में आने लग गया कि फलन क्या होता है, उसका प्रांत कैसे निकालते हैं, परिसर क्या होते हैं। अब बच्चों ये तो हमने तीर आरेख द्वारा प्रांत पर परिसर निकाल दिए, बट मान लो मेरे को एक डायरेक्ट कोई फलन दे दे और उसका प्रांत और परिसर निकलवाए तो कैसे निकालेंगे, तो वो देखेंगे अब हम थोड़ी देर में, ठीक है। उससे पहले हम लोग एक क्विज और कर लेते हैं। देखो मैंने आपको बोला था काफी सारे क्विज करने वाले हैं, तो देखो तीसरी क्विज अब आपकी आ रही है, ठीक है। तो क्या है बच्चों क्विज? फलन, ये आपको एक फलन दे रखा है, इसका परिसर आपको बताना है कि क्या परिसर होगा, ठीक है। तो बताइए इसका परिसर क्या होगा। फलन एफ के अंदर क्रमित युग्म में चार कॉमा दो, नौ कॉमा एक, छह कॉमा एक, दस कॉमा तीन। तो बताइए परिसर क्या होगा। देखो ये फलन तो है, बच्चे सी ऑप्शन दे रहे हैं आंसर, ठीक है बच्चों आपका समय होता है यहां पे समाप्त। अब देखते हैं इसका आंसर। तो देखो यहां पर बनाएंगे हम तीर आरेख, यहां पर आया चार, यहां पर आया नौ, यहां पर आया छह, यहां पर आया दस, यहां पर है दो, एक और तीन। अब चार का दो के साथ है, नौ का एक के साथ है, छह का एक के साथ है, दस का तीन के साथ है। प्रत्येक अवयव का है, केवल और केवल एक के साथ है, फलन तो है। अब देखो परिसर पूछा गया है तो कौन कौन से अवयव जुड़े हुए हैं समुच्चय के साथ, दो, एक और तीन। तो एक, दो, तीन ये इसका परिसर हो जाएगा। तो सी विकल्प बच्चों हमारा सही उत्तर हो जाएगा, ठीक है। अच्छा यदि आपसे प्रांत पूछा जाता तो चार, छह, नौ, दस ये इसका प्रांत हो जाता। ओके बच्चों क्लियर है? जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काफी बच्चों ने सही आंसर बताया, बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। इसी तरीके से पढ़ाई करते रहिए तो डेफिनेटली बच्चों आप बोर्ड के पेपर में अच्छा स्कोर करके आओगे, ये मेरा आपसे वादा है। यदि आपने इसी तरीके से मेरा सहयोग किया तो आप डेफिनेटली बोर्ड के पेपर में अच्छा स्कोर करके आओगे। ओके बच्चों, अब मैं अभी आपको थोड़ी देर पहले बता रहा था कि ये तो हमने फलन के प्रांत और परिसर तीर आरेख द्वारा बता दिए, बट मान लो हमारे पास कुछ ऐसे फलन दे दिए जाएं कि हम उनका तीर आरेख नहीं बना पाए, तो कैसे उनका प्रांत और परिसर बनाएंगे, तो वो बच्चों अब हम सीखते हैं। और उन फलनों का प्रांत और परिसर ज्ञात करने के लिए हमें सबसे पहले सीखना होगा वेवी वक्र विधि को, ठीक है, वेवी कर्व मेथड को। अब वेवी कर्व मेथड क्या होता है? तो वेवी कर्व मेथड का उपयोग बच्चों हम असमिकाओं को हल करने के लिए उपयोग में लेते हैं। कैसी असमिकाएं बच्चों? आपके पास में कुछ इस प्रकार की असमिकाएं दी गई होंगी, x माइनस ए वन की घात एम वन गुणा x माइनस ए टू की घात एम टू गुणा x माइनस ए थ्री की घात M three dot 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 x minus a n की घात एम एन बटे x माइनस बी वन की घात एन वन गुणा x माइनस बी टू की घात N two dot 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 x minus B N की घात ए एन। और यहाँ पर चाहे ग्रेटर देन लग रहा हो, चाहे लेस देन लग रहा हो, चाहे ग्रेटर देन इक्वल टू लग रहा हो, चाहे लेस देन इक्वल टू लग रहा हो जीरो के, ठीक है। तो यदि आपके पास इस प्रकार की असमिकाएं दी गई हैं तो इन असमिकाओं को हल करने के लिए हम वेवी वक्र विधि का उपयोग करते हैं। अब इसमें क्या होते हैं तो बच्चों वेवी कर्व मेथड के हमारे पास में कुछ स्टेप्स होते हैं, कुछ चरण होते हैं। उन चरणों को आपको याद करना है। उन चरणों की सहायता से आप निम्न प्रकार की असमिकाओं को हल करते हो। जैसे कि मान लो मैं आपसे कहूं कि x माइनस दो की घात तीन x प्लस एक की घात चार बटे x माइनस चार की घात दो, ये ग्रेटर देन इक्वल टू जीरो है। अब आपको ये बताना है कि x के कौन से मान होंगे जो कि इस असमिका को संतुष्ट कर रहे होंगे, ठीक है। तो आपको इसका आंसर देगा ये वेवी कर्व मेथड। अब क्या होते हैं बच्चों इसके स्टेप्स? तो इसके स्टेप्स में सबसे पहला स्टेप होता है जीरोज ज्ञात करेंगे। अब जीरोज कैसे ज्ञात करेंगे? देखो यहां पर बच्चों आपके पास में कुछ इस तरीके का भिन्न दे रखा होगा। अब ये जो ऊपर लिखा हुआ है इसे हम कहते हैं अंश और नीचे जो लिखा हुआ है उसे हम कहते हैं हर, ठीक है। तो सबसे पहले स्टेप में आप जीरोज ज्ञात करोगे अंश को शून्य के बराबर करके, ठीक है। जैसे कि आप यहां पर इसको शून्य के बराबर करोगे तो ये हो जाएगा x माइनस दो की घात तीन गुणा x प्लस एक की घात चार बराबर शून्य। तो यहां से आपको x के कौन कौन से मान मिल गए, माइनस एक और दो, तो ये आपके जीरोज हो जाएंगे, ठीक है। ये होगा आपका पहला स्टेप। उसके बाद दूसरे स्टेप्स में आप पोल्स ज्ञात करोगे। अब पोल्स कैसे ज्ञात करोगे? हर को शून्य के बराबर करके। जैसे यहां पर हर क्या है, x माइनस चार का वर्ग, तो इसको आपने शून्य के बराबर किया तो आपको x बराबर क्या मिल गया, चार। तो ये हो जाएगा आपका पोल्स, ठीक है। तो पहले स्टेप में जीरोज ज्ञात करोगे, दूसरे स्टेप्स में आप पोल्स ज्ञात करोगे। ओके बच्चों, इसके पश्चात तीसरे स्टेप में आप बनाओगे एक संख्या रेखा और उस पर जीरोज एवं पोल्स को निरूपित करोगे, ठीक है। उसके बाद चौथे स्टेप में आप दाईं ओर से प्रत्येक अंतराल में एकांतर क्रम में प्लस माइनस चिन्ह रखोगे और उस बिंदु पर चिन्ह परिवर्तित नहीं करोगे जिसकी घात सम है, अर्थात जिसकी समवार पुनरावृत्ति हुई है, ठीक है। जैसे कि यहां पर देखो, यहां पर सबसे पहले आपने बनाई एक संख्या रेखा, ठीक है। अब यहां पर रखेंगे जीरोज को, तो देखो संख्या रेखा पर इधर की तरफ ऋणात्मक संख्याएं आती हैं, यहां कहीं जीरो आता है तो यहां माइनस एक होगा, यहां पर हो जाएगा दो, यहां पर हो जाएगा चार, ठीक है। ये हो जाएगी आपकी तीसरी स्टेप। अब चौथी स्टेप में आप एकांतर क्रम में कहां से, कहां से बच्चों, या देखो कहां से, एकांतर क्रम में भी दाईं ओर से, मतलब आर एच एस से, ठीक है। प्लस माइनस का चिन्ह लगाना है और उस बिंदु पर चिन्ह परिवर्तित नहीं करना है जिसकी घात सम हो, ठीक है। तो पहले आप देखिए कि किसकी घात सम है, तो यहां पर x बराबर माइनस एक पर घात सम है और x बराबर चार पर घात सम है, तो आप इनके नीचे बना दोगे एक स्टार इस तरीके से, ठीक है, ताकि आपको पता लग सके कि आपको यहां पर चिन्ह परिवर्तित नहीं करना है, ठीक है। अब यहां पर प्लस से स्टार्ट करोगे तो प्लस, यहां पर फिर प्लस, यहां पर चिन्ह बदलेगा माइनस, फिर यहां पर रह जाएगा माइनस, ठीक है। तो इस तरीके से आप चिन्ह लगा दोगे। ये हो जाएगा बच्चों आपका चौथे नंबर का स्टेप। इसके बाद पांचवें स्टेप में आप प्रश्न के अनुसार उत्तर लिखोगे, ठीक है। जैसे प्रश्न में लेस देन दे रखा है तो उसके अनुसार, ग्रेटर देन दे रखा है तो उसके अनुसार आप उत्तर लिखोगे, ठीक है। अब यहाँ पर बच्चों एक इंपॉर्टेंट बात है, इंपॉर्टेंट बात यह है कि उत्तर में जीरोज को केवल बच्चों आपको तभी शामिल करना है जब प्रश्न में बराबर का चिन्ह भी दिया गया हो। जैसे यहां पर देखें हम तो बराबर का चिन्ह दिया गया है तो हमें उत्तर में जीरोज को शामिल करना है, ठीक है। जीरोज को, पोल्स तो बच्चों कभी भी शामिल नहीं होंगे, ठीक है। जीरोज को तभी शामिल करोगे जब यहां पर बराबर का चिन्ह दे रखा हो, ठीक है। अब यहां पर क्या है, greater than equal to zero, मतलब प्लस वाला चाहिए, तो प्लस वाला क्या है, एक तो ये है और एक ये है। अब दो है, अब देखो दो जीरोज है, ये लेना है तो ये इसको डार्क कर दो, माइनस एक जीरोज है, इसको भी लेना है, इसको भी डार्क कर दो। चार पोल्स है, इसको नहीं लेना तो इसको ऐसे गोला बना दो, ठीक है। तो यहां पर देखो हमारे पास क्या आ जाएगा, x का मान x belongs to हो जाएगा मेरे पास, दो लेना है तो दो लेना है तो दो पर लगाएंगे हम बंद अंतराल, ठीक है।
चार नहीं लेना तो इस पर खुला अंतराल, यूनियन चार से लेकर के अनंत तक है। इसके साथ साथ बच्चों हमें माइनस एक भी लेना है तो माइनस एक भी हमारे पास आ जाएगा। तो ये बच्चों हमारे पास x का मान होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम वेवी वक्र विधि की सहायता से इन चरणों का उपयोग करके असमिकाओं को हल करते हैं। ओके बच्चों, चलो कुछ और उदाहरण देखते हैं, ठीक है। कुछ और उदाहरण देखते हैं। जैसे आपके सामने मान लो ये दे रखा है, ठीक है, आपको इसका हल ज्ञात करना है। तो सबसे पहले आप जीरोज निकालोगे तो जीरोज हो जाएंगे तीन और सात, ठीक है। पोल्स यहाँ पर कुछ है ही नहीं, संख्या रेखा पर जीरोज और पोल्स को रख दिया। अब लगाओगे आप प्लस माइनस के चिन्ह और उस बिंदु पर चिन्ह परिवर्तित नहीं करोगे जिसकी घात सम हो। तो यहाँ पर सबकी घात विषम है तो सब जगह चिन्ह बदलेगा, तो प्लस माइनस प्लस। हमें क्या चाहिए, ऋणात्मक वाला चाहिए, तो ऋणात्मक वाला ही हो जाएगा। अब चूंकि यहाँ बराबर का चिन्ह नहीं है तो जीरो शामिल नहीं होंगे, ठीक है। तो x belongs to हो जाएगा तीन से लेकर के सात तक। क्लियर, ये हमारा आंसर हो जाएगा। इसी प्रकार एक ये देखो, यहां पर देखो क्या होगा, सबसे पहले जीरोज ज्ञात करो तो जीरोज आ जाएंगे एक और दो। पोल्स ज्ञात करो तो पोल्स आ जाएगा तीन। संख्या रेखा पर इनको निरूपित करो तो एक दो तीन। अब देखो किसी की घात सम है क्या, नहीं, किसी की घात सम नहीं है, अच्छी बात है। अब प्लस माइनस प्लस माइनस लगा दो, ठीक है। हमें क्या चाहिए, धनात्मक चाहिए, और इसके अलावा यहाँ पर बराबर का चिन्ह है, मतलब जीरो शामिल करने हैं। जीरो क्या है, एक और दो, तो एक और दो मुझे शामिल करने हैं, तीन शामिल नहीं करना है क्योंकि तीन पोल्स है, ठीक है। अब यहाँ पर greater than equal to zero यानी धनात्मक वाला चाहिए, तो एक तो ये क्षेत्र होगा और एक होगा ये वाला क्षेत्र। तो x belongs to हो जाएगा, एक लेना है, दो भी लेना है, यूनियन तीन नहीं लेना है और अनंत तक जाना है, ठीक है। तो ये आपका आंसर आ जाएगा। इसी प्रकार मान लो आपके सामने ये एक बड़ा सा असमिका दे रखी है और आपको इसका हल ज्ञात करना है, तो कैसे ज्ञात करेंगे? सबसे पहले आप जीरोज निकालो, तो जीरोज आ गए एक, दो और तीन। पोल्स निकालो, पोल्स आ गए चार और माइनस एक। संख्या रेखा बनाई, इनको निरूपित कर दो, माइनस एक, एक, दो, तीन और चार। जिसकी घात सम है उसके नीचे स्टार बना दो, तो तीन पर सम है, माइनस एक पर सम है, माइनस एक पर सम है, तीन पर सम है, यहां पर स्टार बना दिया। प्लस माइनस प्लस माइनस लगाओ, प्लस माइनस यहां नहीं बदलेगा, माइनस प्लस माइनस, यहां पर भी माइनस हो जाएगा, ठीक है। अब देखो बराबर का चिन्ह लग रहा है, लग रहा है, तो जीरो शामिल करने, तो एक होगा शामिल, दो भी शामिल होगा और तीन भी शामिल होगा, चार और माइनस एक शामिल नहीं होंगे। और मुझे क्या चाहिए, greater than equal to zero, मतलब धनात्मक वाला चाहिए। धनात्मक वाला क्या होगा, एक ये होगा, एक ये होगा, तो x belongs to हो जाएगा एक से लेकर के दो तक, यूनियन चार से लेकर अनंत तक। तो इस प्रकार से बच्चों हम वेवी वक्र विधि की सहायता से असमिकाओं को हल करते हैं, ठीक है। नहीं आया बच्चों समझ में? चलो एक बार मैं आपको फिर से समझाता हूं। देखो बच्चों, यदि आपको इस दी गई असमिका को हल करना है, ठीक है, मैं चलो ये सब चीजें मिटा देता हूं, ठीक है, ध्यान से समझिएगा बच्चों, एक वेरी इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है ये। यदि आपने ये समझ लिया ना तो आपको प्रांत और परिसर निकालने में कोई भी दिक्कत नहीं होगी, ठीक है। तो अब ध्यान से देखिए, देखो बच्चों, सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको जीरोज ज्ञात करने हैं। सबसे पहले आपको क्या करने हैं, जीरोज ज्ञात करने हैं। अब जीरोज कैसे ज्ञात करोगे, अंश को शून्य के बराबर करके, ठीक है। तो पहला चरण अंश को जीरो के बराबर करोगे, तो यहां पर हो जाएगा x माइनस एक गुणा x माइनस तीन का वर्ग गुणा x माइनस दो की घात तीन बराबर जीरो। तो यहां पर आपके पास x बराबर एक, दो और तीन आ जाएंगे। ये पहला स्टेप आपको समझ में आया? पहला स्टेप बच्चों आया समझ में आपको? बताइए मुझे, ये पहला स्टेप समझ में आया कि कैसे हम जीरोज ज्ञात करेंगे? आ गया प्रत्येक बच्चे को समझ में? ठीक है, ओके। इसके पश्चात दूसरे स्टेप में हम पोल्स ज्ञात करेंगे। अब पोल्स ज्ञात करने के लिए हम हर को शून्य के बराबर करेंगे। तो यहां पर हमने x माइनस चार की घात पांच गुणा x प्लस एक के वर्ग को शून्य के बराबर किया, तो यहां पर x बराबर मिलेगा मुझे चार और माइनस एक। ये समझ में आया आपको? ये समझ में आया बच्चों कि कैसे हम पोल्स ज्ञात करेंगे? हर को शून्य के बराबर करके, ठीक है, हर को शून्य के बराबर करके हम पोल्स ज्ञात करेंगे, ठीक है। इसके बाद आ जाइए आप तीसरे स्टेप में। तीसरे स्टेप में बच्चों आपको बनानी है एक संख्या रेखा, और इस संख्या रेखा के ऊपर आपको इन जीरोज और पोल्स को रखना है, ठीक है। अब संख्या रेखा पर माइनस एक लेफ्ट में आता है, फिर एक आता है, फिर दो आता है, फिर तीन आता है, फिर चार आता है, तो उनको यहां पे रख देते हैं। माइनस एक, एक, दो, तीन और चार, ये मैंने यहां पे रख दिया संख्या रेखा पर। ये आया समझ में आपको? तीसरा स्टेप समझ में आ गया? तीसरा स्टेप बच्चों समझ में आया आपको कि कैसे हमने संख्या रेखा पर जीरो और पोल्स को रखा? आ गया समझ में? ठीक है। अब इसके बाद आपको क्या करना है, इसके बाद आपको जिन पर घात सम है उसके नीचे स्टार बनाना है। तो यहां पर देखो x बराबर तीन पर घात सम है, X बराबर दो पर नहीं है, एक पर नहीं है, चार पर नहीं है, x बराबर माइनस एक पर घात सम है तो माइनस एक के नीचे एक स्टार बनाया और x बराबर तीन के नीचे एक स्टार बनाया। ये समझ में आया आपको कि कैसे मैंने स्टार बनाया? समझ में आया बच्चों आपको ये कि मैंने कैसे ये स्टार बनाया है? आगे समझ में? बहुत अच्छे। अब इसके बाद क्या करेंगे हम? इसके बाद बच्चों हम एकांतर क्रम में दाईं ओर से प्लस माइनस का चिन्ह रखेंगे और उस बिंदु पर चिन्ह परिवर्तित नहीं करेंगे जहां पर स्टार बन रहा होगा, ठीक है। तो मैंने यहां से स्टार किया प्लस, अब देखो चार पर स्टार नहीं बन रहा तो यहां पर चिन्ह बदलेगा, यहां प्लस के बाद हो गया माइनस, ठीक है। अब तीन के नीचे बन रहा है स्टार, तो ये कहेगा कि मैं इस चिन्ह को नहीं बदलने दूंगा, तो यहां माइनस रह जाएगा। अब दो के नीचे स्टार नहीं है तो यहां चिन्ह बदल जाएगा, प्लस हो जाएगा। एक के नीचे स्टार नहीं है तो यहां पर चिन्ह बदल जाएगा, माइनस हो जाएगा। यहां माइनस एक के नीचे स्टार है तो ये कहेगा मैं चिन्ह नहीं बदलने दूंगा, तो यहां माइनस हो जाएगा, ठीक है। तो ये चिन्ह कैसे लगाए मैंने, ये समझ में आया? चिन्ह कैसे लगाए मैंने, ये समझ में आया आपको? समझ में आ गया? अच्छा, अब देखो हमें चाहिए क्या, हमें चाहिए greater than equal to zero. तो यहां पर देखो उत्तर में प्रश्न में बराबर का चिन्ह है और मैंने आपको बताया कि यदि बराबर का चिन्ह हो तो जीरो शामिल करने हैं। अब जीरोज क्या है मेरे पास, एक, दो और तीन। तो जो शामिल करने उनको थोड़ा गहरा दो, गहरा कलर रख कर दो। तो एक को कर दिया, दो को कर दिया और तीन को कर दिया, ठीक है, इनको गहरा दिया। अब पोल्स तो कभी शामिल करने ही नहीं है, तो जो शामिल नहीं करने उनको होल बना दो, ठीक है। ये समझ में आया आपको? ये समझ में आया? समझ में आ गया ये? बहुत अच्छे। अब देखो हमें क्या दिया गया, greater than equal to zero, मतलब हमें प्लस वाला लेना है। तो प्लस वाला देखो कहां पे है, एक तो यहां पर है, एक बच्चों आपका यहां पर है, ठीक है, यहां यहां पर है। अब एक से दो के बीच है तो इसका मतलब x का मान क्या हो जाएगा। अब यहां पर एक और दो दोनों शामिल करने हैं, तो शामिल करने हैं तो यहां पर लगेगा बंद अंतराल, ठीक है, यूनियन। इसके अलावा चार को शामिल नहीं करना, चार से अनंत तक जाना है। इसके अलावा तीन को शामिल और करना है तो तीन और आ जाएगा, ठीक है। तो ये बच्चों आपका x का मान हो जाएगा। ओके, ऑल क्लियर। तो ऐसे बच्चों आप इसको हल करोगे, ठीक है। अब बच्चों एक क्वेश्चन और है, इसको और देखते हैं, ठीक है। अब यहां पर देखो x minus एक है और यहां पर है तीन माइनस एक्स। बच्चों हमने जो असमिकाएं पढ़ी उसमें x minus ए ए वन कुछ इस तरीके से था या फिर एक्स माइनस बी वन कुछ इस तरीके से था, बट यहाँ पर थ्री माइनस एक्स है। तो पहले हम इसको इस रूप में परिवर्तित करेंगे। इसके लिए असमिका के दोनों पक्षों में माइनस का गुणा करेंगे तो ये हो जाएगा x minus एक गुणा एक्स माइनस तीन। अब चूंकि माइनस एक का गुणा किया है तो ये चिन्ह बदल जाएगा, तो less than equal to zero हो जाएगा। अब इसको हल कर लो, तो यहां से x belongs to क्या आ जाएगा, एक से लेकर के तीन तक। तो ऐसे हम वेवी कर्व मेथड का उपयोग करके निम्न असमिकाओं को हल करते हैं। ओके बच्चों, पोल्स कभी भी उत्तर में शामिल नहीं होंगे, जीरोज हमेशा उत्तर में शामिल होंगे, ठीक है। देखो यहां पर हमने पोल्स कभी भी शामिल नहीं किए, माइनस एक और चार कहीं पर भी नहीं है, ठीक है। तो पोल्स कभी शामिल नहीं होंगे, जीरोज ही शामिल होंगे। ओके बच्चों, अब देखो प्रांत कैसे निकालोगे। अब प्रांत की बच्चों मैंने आपको परिभाषा बताई कि x के वे सभी संभव मान जिन पर फलन परिभाषित हो, मतलब आपको x के वो मान देखने हैं जो कि परिभाषित हो, ठीक है। तो देखो फलन का प्रांत ज्ञात करने के लिए आपको कुछ बातें हैं उनको याद रखना है। पहली बात तो बच्चों ये है कि हर जो है ना वो कभी भी शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। और दूसरी बात यह है कि वर्गमूल के अंदर कभी भी ऋणात्मक नहीं आना चाहिए, ठीक है। मतलब यदि हमारे पास under root of f of x लिखा गया हो तो इसके लिए f of x greater than equal to zero होना चाहिए, तथा यदि हमारे पास फलन one upon f of x के रूप में लिखा गया हो तो f of x not equal to zero होना चाहिए, ठीक है। तो यदि ये दो कंडीशन आपकी सेटिस्फाई होती है तो इसी से हमारा प्रांत निकल जाएगा। जैसे कि यहां पर आपको देखो एक ये क्वेश्चन दे रखा है, तो यहां पर वर्गमूल के अंदर है, इसका प्रांत निकालना है तो इसके लिए एक्स स्क्वायर माइनस तीन एक्स प्लस दो greater than equal to zero होना चाहिए। अब पहले इसके करेंगे गुणनखंड, तो इसके गुणनखंड हो जाएंगे एक्स माइनस एक एक्स माइनस दो greater than equal to zero. अब बन गई ना असमिका, इसको हल कर लीजिए, आपको x के मान मिल जाएंगे। तो x belongs to क्या हो जाएगा, माइनस अनंत से एक यूनियन दो से अनंत। तो इस प्रकार से आप फलन का प्रांत ज्ञात करते हो, ठीक है। हाँ तो बच्चों इस अध्याय की यदि हम प्रगति की बात करें तो इस अध्याय में सबसे पहले हमने समझा था समुच्चय के बारे में, जिसमें हमने क्लास इलेवेंथ के समुच्चय का पूरा की पूरा रिवीजन किया था। इसके पश्चात बच्चों हमने संबंध के बारे में जाना। अब संबंध में सबसे पहले हमने समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल देखा, उसके पश्चात बच्चों हमने संबंध के बारे में जाना, फिर हमने संबंध का प्रांत, सहप्रांत व परिसर देखा, और उसके पश्चात बच्चों हमने संबंधों के प्रकार जाने थे, ठीक है। और फिर उसके बाद बच्चों हम लोग पढ़ रहे हैं फलन को। अब फलन क्या होता है ये मैंने आपको पिछली क्लास में बता दिया था। अब आज की क्लास में हम फलन का प्रांत, सहप्रांत और परिसर निकालना सीखेंगे। उसके अलावा हम फलनों के प्रकार देखेंगे। फिर बच्चों उसके बाद हम फलनों का संयोजन और प्रतिलोम फलन ज्ञात करना सीखेंगे, ठीक है।
और इसके बाद बच्चों एक टॉपिक और बचता है आपके इस अध्याय का, जो कि बहुत आसान टॉपिक है, जिसका नाम है द्विआधारी संक्रियाएं, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों आपका ये अध्याय चलने वाला है। अब बच्चों मैं आपको बता दूं कि आज की क्लास में हम काफ़ी सारे क्विज भी करने वाले हैं, ठीक है। आज की क्लास में हम काफ़ी सारे क्विज भी करेंगे, तो आप घबराइए मत, मैं भी आपको क्वेश्चन करवाऊंगा और आप भी प्रैक्टिस करोगे, तभी तो बच्चों आप लोग अच्छे अंक लेकर आओगे मैथ में, राइट। हंड्रेड मार्क्स लेकर आने आप लोगों को, बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे, हंड्रेड ही आएंगे यदि आपने मेरे साथ मेहनत कर ली तो, ठीक है। ओके बच्चों, ठीक है बेटा। सिलेबस जिम खत्म कराने की जिम्मेदारी मेरी है, आपकी जिम्मेदारी केवल पढ़ाई करने की, ठीक है। आप पढ़ाई करते रहिए, मैं आपका सिलेबस समाप्त करा दूंगा पेपर से पहले, ठीक है बेटा। ओके, तो बच्चों आज हम पढ़ने वाले हैं सबसे पहले तो फलन का प्रांत, सहप्रांत व परिसर। उसके पश्चात बच्चों हम फलनों के प्रकार देखेंगे और फिर उसके बाद बच्चों हम कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो ये बच्चों हम आज की क्लास में करने वाले हैं। ओके, हाँ बेटा बिल्कुल मैथ में हंड्रेड मार्क्स आएंगे यदि आपने मेरे साथ मेहनत कर ली तो, ठीक है। ओके, क्लियर। अब बच्चों आज की क्लास की शुरुआत हम लोग करते हैं क्विज के माध्यम से, ठीक है। तो एक क्विज आपके सामने आ रही है, इसका मुझे सभी बच्चे सही सही आंसर दीजिएगा, ठीक है बच्चों। अब क्विज का बच्चों आपका क्वेश्चन है कि यदि एफ ऑफ एक्स बराबर ई की घात एक्स और जी ऑफ एक्स बराबर लॉग बेस ई एक्स हो तो आपको एफ गुणा जी ऑफ एक का मान ज्ञात करना है। अब बच्चों आपने ग्यारहवीं क्लास में फलनों का बीजगणित पढ़ा था, वहां पर आपने दो फलनों को गुणा करना सीखा था, ठीक है। तो उसी पर आधारित बच्चों आपका ये प्रश्न है, बताइए इसका आंसर क्या होगा। बताइए बच्चों जल्दी से इसका आंसर क्या होगा। बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब डिस्कस करते हैं इसका उत्तर। तो बच्चों देखो, आपने ग्यारहवीं क्लास में ये पढ़ा था कि यदि हमें दो फलनों का गुणा करना हो तो ये बराबर होता है एफ ऑफ एक्स गुणा जी ऑफ एक्स के, ठीक है। अब हमें क्या चाहिए यहाँ पर, एफ डॉट जी, एफ गुणा जी ऑफ वन चाहिए, तो ये हो जाएगा एफ ऑफ वन गुणा जी ऑफ वन। अब एफ ऑफ वन देखो क्या होगा, यहां पर एक्स की जगह पर एक रखा, ये हो गया ई, गुणा जी ऑफ वन क्या हो जाएगा, एक्स की जगह वन रखा ही हो गया लॉग बेस ई वन। अब बच्चों लॉग एक की वैल्यू जीरो होती है, ई का जीरो के साथ गुणा करोगे जीरो ही मिलेगा, तो कौन सा विकल्प सही हो जाएगा, बी विकल्प। ठीक है, तो ये बच्चों इसका आंसर था। तो जैसा कि मैं देख पा रहा हूं काफी बच्चों ने आंसर सही भी बताए हैं, काफी बच्चों के आंसर सही हैं। बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। इसी तरीके से आप पढ़ाई करते रहिए तो डेफिनेटली आप गणित में सौ में से सौ मार्क्स लेकर आओगे। जिन बच्चों को ग्यारहवीं क्लास की मैथ याद नहीं है वो आरंभ कर दें ग्यारहवीं क्लास के रिवीजन को। मेरी शाम में क्लास चलती है पाँच बजे, वहाँ पर मैं ग्यारहवीं क्लास पढ़ाता हूँ, ठीक है। और अभी वहाँ पर समुच्चय अध्याय पढ़ रहा चल रहा है, ठीक है। I think समुच्चय अध्याय को मैं एक आध दो दिन में समाप्त कर दूंगा, या तो आज या फिर मंडे में। उसके पश्चात मैं संबंध एवं फलन को ही पढ़ाऊंगा, ठीक है। तो जिन बच्चों को ग्यारहवीं क्लास याद नहीं है वो उस क्लास को अटेंड करिएगा। शाम को पाँच बजे होती है क्लास, ठीक है बच्चों, शाम को पाँच बजे, ओके। तो इसका आंसर आ जाएगा जीरो, ओके, क्लियर। अब बच्चों हम लोग फलन जानते हैं, फलन क्या होता है। तो बच्चों मैंने आपको बताया था कि एक ऐसा संबंध जिसमें समुच्चय ए का प्रत्येक अवयव समुच्चय बी के केवल और केवल एक अवयव से जुड़ा हो, उसे हम फलन कहते हैं। तो समुच्चय ए से समुच्चय बी का संबंध एफ एक फलन कहलाता है। यदि समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक और केवल एक प्रतिबिंब होता है, ठीक है, उसे बच्चों हम फलन कहते हैं। अच्छा बच्चों, मैं आपको फलन की पहचान करना ग्राफ के माध्यम से भी बता सकता हूं, ठीक है। कैसे? देखो, यदि मान लो आपने किसी फलन का ग्राफ बनाया, ठीक है, तो किसी फलन के ग्राफ को यदि y अक्ष के y अक्ष के समांतर खींची गई रेखा केवल एक बिंदु पर काटती है। ठीक है, तो इस प्रकार से बच्चों आप फलन की जांच कर सकते हो। देखो सबसे पहले जो भी आपको दिया गया होगा आप उसका ग्राफ बनाना, और ग्राफ बनाने के पश्चात आप कोई भी y अक्ष के समांतर रेखा खींचना। यदि y अक्ष के समांतर खींची गई रेखा फलन के ग्राफ को केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करे तब तो बच्चों वो फलन होगा, और यदि ज्यादा बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करे तो वो फलन नहीं होगा। ठीक है, ठीक है बच्चों, तो ये होता है फलन। ओके, तो ये मैंने ग्राफ की सहायता से भी बता दिया कि कैसे हम लोग फलन की जांच करेंगे। ओके बच्चों, ओके। अब बच्चों हम लोग बात करते हैं फलन के प्रांत, परिसर और सहप्रांत की। तो जैसा कि बच्चों मैंने आपको पहले पिछली क्लास में बताया था कि फलन का प्रांत होता है समुच्चय ए में उपस्थित भी बिंदु। ठीक है, समुच्चय ए में उपस्थित प्रत्येक अवयवों का समुच्चय फलन का प्रांत होता है। ठीक है, तो यहां पर देखो क्या ये फलन है, बिल्कुल फलन है ये। ठीक है, और इसका जो ये समुच्चय है ना, ये हो जाएगा फलन का प्रांत। अब ठीक है, ये होता है बच्चों फलन का प्रांत। और फलन के प्रांत के अवयवों को यदि हम फलन के अंदर रखें तो उससे जो हमें प्राप्त मान होंगे उनके समुच्चय को हम फलन का परिसर कहते हैं। ठीक है, और ये यदि समुच्चय बी है तो समुच्चय बी होता है सह प्रांत। ठीक है, तो ये होते हैं प्रांत, सह प्रांत और परिसर। अब बच्चों यदि आपसे पेपर में क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भाई इस फलन का प्रांत बताइए, तो बहुत कम चांस है कि आपको इस तरह से पूछा जाए। आपको कुछ Function दिया गया होगा, कुछ फलन दिया गया होगा और उसका आपसे प्रांत और परिसर पूछा जाएगा। जैसे कि मान लो आपको दे दिया एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, अब आपसे पूछा जाएगा कि इसका प्रांत और परिसर बताओ। ठीक है, तो इस तरीके के बच्चों आपके पास में प्रश्न आएंगे पेपर में। अब ऐसे प्रश्नों को कैसे करेंगे, तो ऐसे प्रश्नों को हल करने के लिए ही हमने एक मेथड देखा जिसका नाम था वेवी कर्व मेथड। ठीक है, अब कुछ बच्चों को समझ में नहीं आया था वेवी कर्व मेथड, तो मैं उसको एक बार फिर से रिपीट कर देता हूँ। ठीक है, तो वेवी कर्व मेथड के बच्चों कुछ फिक्स से स्टेप होते हैं, जिसका पहला स्टेप ये होता है कि सबसे पहले हम जीरोज ज्ञात करेंगे। ठीक है, सबसे पहले हम जीरोज ज्ञात करेंगे। ओके, अब जीरोज कैसे ज्ञात करेंगे, अंश को शून्य के बराबर करके। जैसे मान लो मेरे पास समीकरण है x minus दो गुणा x minus चार गुणा x minus तीन बटे x minus एक greater than equal to zero, ये है मेरे पास, ठीक है। तो सबसे पहले हम जीरोज ज्ञात करेंगे। अब जीरोज ज्ञात करेंगे अंश को शून्य के बराबर करके। तो जब आपने अंश शून्य बराबर किया, यहां से हमें x के मान मिल गए दो, तीन और चार, ठीक है। ऐसे सेकंड स्टेप में हम पोल्स ज्ञात करेंगे, ठीक है। अब पोल्स कैसे ज्ञात करेंगे? पोल्स ज्ञात करेंगे हर को जीरो, जीरो के बराबर करके। हर को जीरो के बराबर किया तो x बराबर आ गया एक, ठीक है। इसके पश्चात तीसरे स्टेप में हम संख्या रेखा पर जीरोज और पोल्स को निरूपित करेंगे। तो संख्या रेखा बनाई, इन पर इनको निरूपित करेंगे तो एक, दो, तीन और चार हो गया, ठीक है। अब इसके बाद यदि बच्चों यहां पर बराबर का चिन्ह दे रखा है तब जीरो जो होंगे उन पर डॉटेड लगा देंगे, ठीक है। तो बराबर का चिन्ह है, जीरोज है दो तीन चार, इन पर आप लगा दो ये डॉटेड लगा दिया। इसके अलावा आपको ये देखना है कि क्या कहीं पर घात सम है या किसी की समवार पुनरावृत्ति हो रही है। तो देखो यहाँ पर भी एक घात, यहाँ पर भी एक, यहाँ पर भी एक, यहाँ पर एक, तो सबकी घात विषम है, ठीक है। अच्छा मान लो यहाँ पर यदि घात सम होती, मान लो ये एक की जगह दो होता, तो हम बच्चों x बराबर दो पर एक स्टार बना देते हैं यहाँ पर। इसका मतलब है कि दो पर चिन्ह परिवर्तित नहीं होगा, ठीक है। अब चिन्ह कैसे लगाते हैं हम लोग बच्चों, यहां से आरंभ करते हैं प्लस से, ठीक है। तो प्लस लगाया, अब यहां पर स्टार नहीं मिला। स्टार क्या करता है, स्टार रुकावट डालता है चिन्ह परिवर्तन के मार्ग में, वो चिन्ह को परिवर्तित नहीं होने देता, ठीक है। तो यहां पर स्टार नहीं है तो आसानी से चिन्ह परिवर्तित हो जाएगा, यहां पर भी नहीं है तो यहां पर भी परिवर्तित हो जाएगा। अब यहां पर स्टार आ गया, स्टार ने बोला कि मैं चिन्ह परिवर्तन नहीं होने दूंगा, तो यहां पर प्लस ही रहा। अब यहां पर माइनस हो जाएगा क्योंकि यहां पर स्टार नहीं है, ठीक है। अब देखो हमें चाहिए क्या हो, हमें चाहिए greater than equal to zero, मतलब हमें जीरो से बड़ा या बराबर चाहिए, मतलब मुझे धनात्मक वाला चाहिए। तो धनात्मक वाला एक तो ये है, एक ये है और एक बच्चों आपका ये है। तो क्या हो जाएगा हमारा हल, x belongs to one to two. अब दो को हमें सम्मिलित करना है, यूनियन तीन से दो से तीन, दो से तीन, यहां पर दो भी लेना है और तीन भी लेना है, ठीक है। यूनियन यहां पर बच्चों चार हमें लेना है, चार से लेकर के अनंत तक, ठीक है। अब देखो दो यहां पर भी है, दो यहां पर भी है, तो इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं x belongs to one two three union चार से अनंत, ठीक है। तो इस प्रकार से बच्चों हम वेवी कर्व मेथड की सहायता से निम्न प्रकार की असमिकाओं का हल ज्ञात करते हैं, जैसा कि काफी बच्चों ने मुझे आंसर सही बताया भी है।
ठीक है, काफी बच्चों ने मुझे आंसर सही बताया भी है। ओके बच्चों, ठीक है। अब बच्चों हम लोग फलन का प्रांत और परिसर निकालना सीखते हैं। तो फलन का प्रांत क्या होता है? फलन के प्रांत की परिभाषा होती है फलन y बराबर f of x के लिए x के वे सभी मान जिनके लिए फलन परिभाषित हो फलन का प्रांत कहलाता है। ठीक है, यानी कि हमें x के वे सभी मान देखने हैं जिन पर फलन परिभाषित हो, उन सभी मानों के समुच्चय को ही हम फलन का प्रांत कहते हैं। अब बच्चों आपके कोर्स में दो तीन टाइप के हैं फलन जिनके आपसे प्रांत ज्ञात करवाएगा। तो पहला टाइप तो यह है कि आपका फलन हर में दिया गया हो, वन अपॉन में एफ ऑफ एक्स के रूप का हो। तो इस कंडीशन में फलन के परिभाषित होने के लिए जरूरी है कि एफ ऑफ एक्स शून्य के बराबर ना हो। ठीक है, एफ ऑफ एक्स क्या नहीं हो, शून्य के बराबर नहीं हो। यानी कि मान लो मैं आपसे कहूं कि वन अपॉन में एक्स माइनस टू, ये कोई एक फलन है एफ ऑफ एक्स। ठीक है, अब इसका प्रांत ज्ञात करो। तो प्रांत ज्ञात करने के लिए जरूरी है कि जो इसका हर है वो शून्य के बराबर ना हो। तो x minus दो नॉट इक्वल टू होना चाहिए दो जीरो के, इसका मतलब x का मान दो नहीं हो सकता। ठीक है, तो ये बात आपको याद रखनी है यदि आपका फलन वा एक बटे एफ ऑफ एक्स के रूप का है तो। ठीक है, अब दूसरा टाइप बच्चों ये है कि आपके पास जो फलन दिया गया हो वो वर्गमूल के अंदर दिया गया हो। तो इस स्थिति में अब देखो हम जानते हैं वर्गमूल के अंदर जो भी हम संख्या लिखते हैं वो धनात्मक होती है, greater than equal to zero होती है, अऋणात्मक होती है। तो इसका मतलब f of x greater than equal to zero होना चाहिए। ठीक है, तो ये कंडीशन होती है इस फलन के परिभाषित होने की। जैसे कि मान लो मैं आपसे कहूं कि वर्गमूल के अंदर एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस एक है, तो ये फलन बच्चों तभी परिभाषित होगा जब एक्स स्क्वायर माइनस दो एक्स प्लस एक greater than equal to zero होगा। ठीक है, तो ये था आपके पास दूसरे टाइप का फलन। ओके बच्चों, अब ये दो टाइप के बच्चों आपके पास मुख्यतः फलन दिए गए हैं आपकी किताब में। ठीक है, तो इन दोनों फलनों के आपको प्रांत ज्ञात करने हैं। अब एक एक करके इनके उदाहरण भी जान लेते हैं। तो एक उदाहरण बच्चों आपका ये कि फलन y बराबर एक बटे एक्स क्यूब माइनस एक्स का प्रांत ज्ञात करिए। अब प्रांत ज्ञात करना है, यहाँ पर देखो बटे में क्या दिया गया है, फलन दिया गया है, तो ये शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए, तो x cube minus x not equal to होना चाहिए जीरो के। अब यहां से एक्स उभयनिष्ठ आ जाएगा तो ये हो जाएगा एक्स स्क्वायर माइनस एक नॉट इक्वल टू जीरो. अब बच्चों आप लोग मुझे बताओ कि x का मान क्या क्या नहीं हो सकता है। ओके प्रतिमा बेटा, आपकी नेटवर्क की प्रॉब्लम आ रही है तो आप इस क्लास को बाद में देख लीजिएगा, बट बच्चों क्लास आपको देखनी है क्योंकि एक बहुत ही महत्वपूर्ण क्लास है।
बेट बच्चों ने अच्छा आंसर पूछ रहे हैं कि सर जीरो होगा तो क्या होगा। अच्छा, अब समझो जीरो होगा तो क्या होगा। यदि बच्चों एफ ऑफ एक्स को यदि हम जीरो के बराबर कर देंगे तो देखो हमारा फलन y बराबर क्या हो जाएगा, इनफाइनाइट हो जाएगा। और क्या अनंत परिभाषित है? अनंत को क्या आप परिभाषित कर सकते हो? नहीं कर सकते। तो इसलिए बच्चों f of x not equal to zero जरूरी होता है। ठीक है, ठीक है कि क्यों मैंने f of x not equal to zero लिखा था। यहां पर मुझे जितना भी नजर आ रहा है उसमें मनोज कुमार का सही है, रौनक का भी सही है, और बच्चों भी आंसर बताओ भाई, मनोज कुमार और रौनक ने बताया बस। जतिन बेटा आपका थोड़ा सा गलत है। अब देखो बच्चों इसका आंसर क्या होगा। देखो x गुणा एक्स स्क्वायर माइनस एक नॉट इक्वल टू जीरो होना चाहिए। अब इसको लिख दूंगा मैं x गुणा ये a square minus b square लिखा हुआ है, ये हो जाएगा x प्लस एक गुणा x माइनस एक नॉट इक्वल टू जीरो। तो यहां से देखो x की वैल्यू जीरो नहीं हो सकती, उसके अलावा x की वैल्यू माइनस एक नहीं हो सकती और उसके अलावा x की वैल्यू एक नहीं हो सकती। तो ये तीन वैल्यू बच्चों हमारे पास नहीं हो सकती। अब मैं बताता हूं आप लोगों ने गलती कहां पे करी। आपने देखो x बराबर जीरो तो लिख दिया, x not equal to zero. अब आपने एक्स स्क्वायर माइनस एक नॉट इक्वल टू जीरो लिखा तो ये हो गया x square not equal to one, और आपने यहाँ पे लिख दिया कि x not equal to one. बेटा ऐसा करने से आपका एक हल रह गया। देखो माइनस एक का वर्ग भी एक ही होता है, तो x not equal to minus one भी होगा। ठीक है, तो तीन बच्चों इसके आंसर होंगे, जीरो, माइनस वन और वन। ठीक है, क्लियर कैसे तीन आंसर हुए इसके? काफी बच्चों ने अब सही आंसर बताया। ठीक है बच्चों, अब अगला क्वेश्चन देखते हैं। अगला है फलन y बराबर वर्गमूल एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस दस का प्रांत ज्ञात कीजिए। अब यहां पर वर्गमूल के अंदर लिखा हुआ है, इसका मुझे प्रांत ज्ञात करना है। तो प्रांत ज्ञात करने के लिए वर्गमूल के अंदर लिखी हुई जो क्वांटिटी है वो greater than equal to zero होनी चाहिए, तो ये मैंने जीरो कर दी। अब इसके बाद देखो यहां पर इसके गुणनखंड करेंगे तो इसके गुणनखंड हो जाएंगे x माइनस दो गुणा x माइनस पांच greater than equal to zero. अब बच्चों मुझे बताइए कि क्या आंसर होगा इसका, बताइए बच्चों आगे क्या आंसर होगा इसका। x माइनस दो गुणा x माइनस पांच greater than equal to zero होगा।
हम्म हम्म नहीं बेटा नहीं, आंसर सही नहीं है सत्यम बेटा आपका। पवन पटेल आपका भी आंसर सही नहीं है। पांच से दो नहीं होगा। खुला अंतराल या बंद अंतराल? अंतराल के रूप में लिख के बताओ। हाँ, मनोज कुमार का आंसर सही है। तो देखो बच्चों आगे क्या किस तरीके से निकालेंगे इसको। अब देखो ये क्या बन गई, एक असमिका, और असमिका को हल करने के लिए मैंने आपको बताया है वेवी कर्व मेथड। तो वेवी कर्व मेथड यहाँ पे लगाते हैं। तो पहले जीरो निकालेंगे, क्या है दो और पांच, पोल्स यहाँ पर है ही नहीं तो दिक्कत की बात ही नहीं है। यहाँ पर देखो क्या है, बराबर का चिन्ह, तो यहाँ पर लगा देंगे डॉटेड, ठीक है। किसी की घात सम है क्या? नहीं है, तो स्टार नहीं बनेगा। अब प्लस माइनस प्लस, क्या चाहिए मुझे, धनात्मक वाला, तो एक ये क्षेत्र होगा, एक ये क्षेत्र होगा, तो x belongs to हो जाएगा माइनस अनंत से दो यूनियन पांच से अनंत। अब देखो बच्चों आप चाहो तो इसको ऐसे भी लिख सकते हो, x belongs to R minus, देखो आर में से मैंने दो से पांच वाले अवयव को हटा दिया, ठीक है, तो ये बच्चों हमारा प्रांत हो जाएगा, ठीक है, ये बच्चों हमारा प्रांत हो जाएगा। क्लियर। चलो अब बच्चों एक और क्वेश्चन देखते हैं। अब यहां पर देखो दोनों चीजें, वर्गमूल भी है और बटा भी है, तो दोनों का हम यहां पर उपयोग करेंगे, ठीक है। तो पहले तो वर्गमूल के लिए देखा तो ये हो गया x plus एक गुणा x minus तीन greater than equal to zero होना चाहिए। अब वर्ग के लिए देखा तो x minus दो not equal to zero होना चाहिए, अर्थात x की वैल्यू दो नहीं होनी चाहिए। यहाँ पे हल करेंगे तो एक है माइनस एक, एक है तीन, प्लस माइनस प्लस, चूंकि बराबर का चिन्ह है तो डॉटेड हो जाएगा। क्या चाहिए, जीरो से बड़ा, तो ये हो जाएगा। तो x belongs to हो गया माइनस अनंत से माइनस एक, माइनस एक पर बंद अंतराल यूनियन तीन से लेकर के अनंत तक हो गया, ठीक है। अब देखो बच्चों क्या इस अंतराल में कहीं दो आ रहा है? नहीं आ रहा, तो यही बच्चों हमारा आंसर हो जाएगा। यदि आ रहा होता तो हम उस दो को हटा देते, ठीक है, नहीं आ रहा तो हमें कोई दिक्कत ही नहीं है, तो ये बच्चों इसका प्रांत हो जाएगा। ओके बच्चों, ये इसका प्रांत हो जाएगा।
R minus minus one two three. आगे समझ में? बहुत अच्छे। अब बच्चों समय हो गया है आपकी आज की दूसरी क्विज का, तो तैयार हो जाइए सभी बच्चे दूसरी क्विज के लिए। आपके सामने आ रही है दूसरी क्विज। तो ये रहा बच्चों आपके पास दूसरी क्विज का क्वेश्चन। एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर प्लस दो एक्स प्लस एक बटे एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस बारह का प्रांत ज्ञात कीजिए। तो आपको इसका प्रांत ज्ञात करना है कि इसका प्रांत क्या होगा। बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखो यहाँ पर प्रांत परिभाषित फलन के परिभाषित होने के लिए जरूरी है कि जो हर है वो शून्य के बराबर ना हो। तो एक्स स्क्वायर माइनस सात एक्स प्लस बारह शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए। अब इसके करते हैं गुणनखंड, तो गुणनखंड हो जाएंगे एक्स माइनस चार गुणा एक्स माइनस तीन नॉट इक्वल टू जीरो। तो इसका मतलब एक्स का मान तीन और चार नहीं हो सकता, तो प्रांत हो जाएगा आर माइनस तीन कॉमा चार। तो कौन सा विकल्प बच्चों सही हो जाएगा? बी विकल्प। कौन सा विकल्प सही हो जाएगा? बी विकल्प। चमक गया सभी बच्चों को ये क्वेश्चन? चमका या नहीं चमका? चमक गया ना फलन का प्रांत निकालना? बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे, ठीक है, चमक गया सही बच्चों को, ठीक है। अब बच्चों हम लोग फलन का परिसर ज्ञात करना सीखते हैं। तो जैसा कि बच्चों मैंने आपको पिछली क्लास में बताया था कि फलन का परिसर वह समुच्चय होता है जो कि फलन के प्रांत के अवयवों को फलन के अंदर रखने से प्राप्त होता है, ठीक है। तो फलन y बराबर एफ ऑफ एक्स के लिए इसके प्रांत के सभी मानों को फलन में रखने से प्राप्त मानों का समुच्चय ही फलन का परिसर कहलाता है, ठीक है। अब फलन का परिसर ज्ञात कैसे करते हैं, इसके भी बच्चों कुछ स्टेप्स हैं, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या करते हैं, सबसे पहले हम दिए गए फलन को y के बराबर मानते हैं। दिए गए फलन को y के बराबर मानते हैं, ठीक है। जैसे कि मान लो मुझे f of x बराबर एक्स स्क्वायर है, ये कोई फलन है, मुझे इसका परिसर ज्ञात करना है, तो पहले आप इसको y के बराबर मानोगे, तो y बराबर एक्स स्क्वायर हो गया, ठीक है। उसके पश्चात आप x को y के पदों में लिखोगे, x को y के पदों में लिखें। जैसे यहां पर देखो मैं x को y के पदों में लिखूंगा तो x बराबर क्या आ गया, वर्गमूल y, ठीक है। तो इससे बच्चों आपके पास में एक f of y आ जाएगा, तो f of y क्या आ गया, वर्गमूल y। अब आपको y के वो सभी मान देखने हैं जिस पर f of y परिभाषित हो, ठीक है। तो y के सभी संभव मान लिखिए जिसके लिए f of y या x परिभाषित हो, ठीक है। F of y x ही तो है ना, तो x परिभाषित हो, ऐसे आपको y के मान लिखने हैं। तो उन मानों का जो समुच्चय होगा ना वही परिसर है। तो y के प्राप्त मानों का समुच्चय, या फिर आप लिख सकते हैं f of y का प्रांत ही y बराबर f of x का परिसर है, ठीक है बच्चों। तो इन स्टेप्स की सहायता से आप फलन का परिसर ज्ञात कर सकते हो। जैसे यहां पर देखो y वर्गमूल के अंदर है तो y greater than equal to zero होना चाहिए। इसका मतलब इस फलन का परिसर क्या हो जाएगा, जीरो से लेकर के अनंत तक, ठीक है। तो ऐसे बच्चों आप किसी फलन का परिसर ज्ञात करते हो, ठीक है। समझ में आ गया बच्चों कि कैसे हम फलन का परिसर ज्ञात करेंगे। चलो इसको एक उदाहरण द्वारा समझते हैं, ठीक है। तो मान लो मैंने f of x बराबर ले लिया, अब मैंने एक्स स्क्वायर प्लस एक, ये मैंने ले लिया, ठीक है। मुझे इसका परिसर ज्ञात करना है, तो कैसे ज्ञात करूंगा? सबसे पहले मैं इसको y के बराबर लिखूंगा, तो y बराबर हो गया एक्स स्क्वायर प्लस एक। पहला स्टेप मेरा ये होगा, ठीक है। दूसरे स्टेप में मैं x को y के पदों में लिखूंगा, तो यहां पर देखो एक्स स्क्वायर बराबर क्या हो गया, y minus एक, तो x बराबर हो जाएगा वर्गमूल y minus एक।
ठीक है, इसके बाद तीसरे स्टेप में आप y के उन सभी मानों को निकालेंगे जिस पर f of y आपका परिभाषित हो। तो यहाँ पर देखो y माइनस एक वर्गमूल के अंदर आ रहा है, अब ये आपका जीरो से बड़ा या बराबर होना चाहिए, तो इसका मतलब y का मान एक से बड़ा या बराबर हो जाएगा। अब ये जो आपके पास f of y का प्रांत आया ना, यही बच्चों आपके f of x का परिसर होगा। ठीक है, तो फोर्थ स्टेप में आ गया आपका f of x का परिसर बराबर एक से बड़ा या बराबर, मतलब एक से लेकर के अनंत तक। ठीक है, ये हो गया बच्चों आपके f of x का परिसर। ऐसे बच्चों हम किसी फलन का परिसर ज्ञात करते हैं। ओके, समझ में आ गया प्रत्येक बच्चे को? समझ में आया नहीं आया बच्चों ये मुझे बताओ। आ गया ना? इस प्रकार से हम फलन का परिसर ज्ञात करते हैं। ठीक है, अच्छा अब कुछ प्रश्न करते हैं, जैसे कि मान लो ये y बराबर x बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर, इसका हमें परिसर ज्ञात करना है। तो यहाँ पर देखो y के बराबर पहले से ऑलरेडी दिया हुआ है। ठीक है, अब हम x को y के पदों में लिखेंगे, तो पहले वज्र गुणा कर देते हैं, तो ये हो गया y गुणा वन प्लस एक्स स्क्वायर बराबर में x। ठीक है, ये हमारे पास हो गया। अब इसके बाद देखो ये हो जाएगा x square y plus y बराबर x। अब ये हो गया x square y minus x plus y बराबर में शून्य, ये हो गया। अब यदि बच्चों हम यहां से x का मान निकालें, क्योंकि ये क्या है x में द्विघात समीकरण, और द्विघात समीकरण का हल हम निकालते हैं द्विघात सूत्र की सहायता से, तो x बराबर हो जाएगा माइनस बी, मतलब कि माइनस ऑफ माइनस एक तो प्लस का एक, प्लस माइनस वर्गमूल बी स्क्वायर मतलब माइनस एक का वर्ग एक, माइनस फोर ए, ए की जगह पर यहां पर y है और सी, सी की जगह पर यहां पर y है, अपॉन दो गुणा ए, ये हो जाएगा। ठीक है, देखो बच्चों यहां पर a बराबर है y, b बराबर है माइनस एक, c बराबर है y। हमने लगाया द्विघात सूत्र, तो x बराबर हो गया माइनस बी प्लस माइनस वर्गमूल b square minus four a c upon में टू ए। ठीक है, अब यहां से ये हो जाएगा एक प्लस माइनस वर्गमूल one minus four y square upon में टू वाई, ये बच्चों हमारे पास x आ जाएगा। ठीक है, अब ये कब परिभाषित होगा, जब ये वर्गमूल में लिखी हुई quantity greater than equal to zero होगी और y शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए, तो one minus four y square greater than equal to zero होना चाहिए एक तो, और y शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए। ठीक है, अब यहाँ पर देखो इसको मैं लिख सकता हूँ फोर वाई स्क्वायर माइनस एक less than equal to zero, क्योंकि हमने असमिका के प्रत्येक पद में माइनस एक का गुणा कर दिया। अब ये a square minus b square लिखा हुआ है तो ये गया टू वाई प्लस एक गुणा टू वाई माइनस एक less than equal to zero. तो अब बनाएंगे एक सरल रेखा, यहां पर एक आएगा माइनस का एक बटे दो, एक आएगा प्लस का एक बटे दो, यहां पर प्लस माइनस प्लस, क्या चाहिए माइनस वाला, तो मेरे पास ये क्षेत्र हो जाएगा। उसके अलावा बराबर का चिन्ह लग रहा है तो हमें ये वाले बिंदु भी लेने हैं, ठीक है। तो यहां से y belongs to क्या हो गया, y belongs to हो गया आपके पास माइनस एक बटे दो से एक बटे दो। अब इसमें बच्चों जीरो भी आ रहा है, हमें जीरो नहीं लेना है तो हमने जीरो हटा दिया, ठीक है। तो ये बच्चों आपके पास एफ ऑफ एक्स का परिसर आ गया, ठीक है। तो ऐसे बच्चों आप एफ ऑफ एक्स का परिसर ज्ञात करते हो। ओके बच्चों, ऐसे आप एफ ऑफ एक्स का परिसर ज्ञात करोगे, ठीक है। क्लियर? क्लियर प्रत्येक बच्चे को क्लियर हुआ या नहीं हुआ बताओ मुझे जल्दी से। फिर से बताएं। चलो बेटा मैं फिर से बताता हूं। देखो बच्चों, हमें फलन का परिसर निकालना होता है, ठीक है। तो फलन का परिसर निकालने के लिए सबसे पहले हम दिए गए फलन को y के बराबर करेंगे, तो मैंने y के बराबर कर दिया, ठीक है। इसके पश्चात बच्चों हम लोग वज्र गुणा करेंगे और x को y के पदों में लेकर आएंगे। तो मैंने वज्र गुणा किया, ये बन गया। आगे गुणा कर दिया y का अंदर, तो मेरे पास ये बन गया। तो इस तरीके से मेरे पास x में एक द्विघात समीकरण बन गई। अब इसकी तुलना यदि मैं a x square plus b x plus c बराबर जीरो के साथ करूं तो a बराबर y, b बराबर माइनस एक्स, सी बराबर y मिल जाएगा मुझे, ठीक है। अब यहां से मैंने द्विघात सूत्र का उपयोग करके x का मान निकाला तो ये हो गया। अब x देखो कहां कहां पर परिभाषित है, तो x के परिभाषित होने के लिए one minus four y square को greater than equal to zero होना पड़ेगा। पहली बात तो ये वर्गमूल के अंदर वाली संख्या greater than equal to zero होती है, ठीक है। हाँ बेटा, यदि आप जीरो माइनस नहीं करोगे तो आपका गलत हो जाएगा, ठीक है। उसके अलावा जो हर में y दे रखा है वो शून्य नहीं होना चाहिए, तो वो हमने यहाँ पर कर दिया। इसके बाद में ये आपके पास में एक असमिका थी, इस असमिका को आपने हल किया तो आपका हल क्षेत्र आ गया माइनस एक बटे दो से एक बटे दो। अब मुझे जीरो नहीं लेना था तो मैंने जीरो हटा दिया। तो यही बच्चों हमारे y का क्या हो गया, ये हमारा क्या हो गया, फलन का परिसर हो गया, ठीक है। आप लोग खुद सोचो कि y शून्य के बराबर कब होगा, y शून्य के बराबर कभी हो सकता है कि देखो यदि आप y को शून्य के बराबर कर रहे हो तो इसका मतलब यहां पर शून्य होना चाहिए x में। अब x में शून्य है तो X बराबर जीरो लेने पर ये जीरो बटे एक हो जाएगा तो ये जीरो आ जाएगा। वेट वेट वेट, y का मान शून्य हो सकता है, x बराबर जीरो पर y का मान शून्य हो रहा है। हम्म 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 हमने कहीं पर कुछ गलती तो नहीं कर दी, एक बार देख लेते हैं। Y plus x square y बराबर x होगा, ठीक है। X square y minus x plus y बराबर जीरो, तो a की वैल्यू y, b की वैल्यू माइनस वन, सी की वैल्यू y हो जाएगी, ठीक है। तुलना करी, हमारे पास में ये आ गया वन प्लस माइनस वर्गमूल वन माइनस फोर स्क्वायर अपॉन में टू वाई आ गया, ठीक है। अब one minus four y square ये होना चाहिए, ठीक है, ठीक है बच्चों, ठीक है। तो ये बच्चों आपका आंसर हो जाएगा, ठीक है। लास्ट में समझ में नहीं आया, देखो बच्चों मैं फिर से आपको समझाता हूं। देखो हमें निकालना था इस फलन का परिसर, तो फलन का परिसर ज्ञात करने के लिए हमने सबसे पहले तो दिए गए फलन को y के बराबर लिखा, वो ऑलरेडी दिया हुआ था। इसके पश्चात हमने x को y के पदों में लिखा। यहां तक आप लोगों को समझ में आया? मुझे यह बताओ कि आपको यहां तक समझ में आया या नहीं आया? हाँ, y बराबर पहले से दिया हुआ था तो पहला स्टेप तो हमारे यहां पर कंप्लीट हो गया, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है। अब इसके पश्चात बच्चों हमने x का मान निकाला। अब x का मान ज्ञात हमने कैसे किया? X का मान ज्ञात करने के लिए बच्चों हमने द्विघात सूत्र का उपयोग किया। अब यहां पर हमने द्विघात सूत्र लगाया तो x बराबर हो गया minus b minus of minus एक मतलब प्लस का एक प्लस माइनस वर्गमूल b square minus four a c upon में टू ए, तो टू बाई हो गया। तो x बराबर आ गया एक प्लस माइनस वर्गमूल one minus four y square upon में टू बाई, ये हमारे पास आ गया। अब यहां पर देखो, यहां पर बच्चों यदि हमें x को परिभाषित करना है तो इसके लिए one minus four y square को greater than equal to zero होना पड़ेगा, ये मैंने यहां पर कर दिया, ठीक है। हाँ, एक को क्यों छोड़ दिया बेटा? हमें y के वो मान देखने हैं जिस पर हमारा x परिभाषित हो, तो उसमें एक का क्या कोई योगदान है? क्या एक का कोई योगदान है क्या उसमें? कोई योगदान नहीं है, ठीक है। एक का बच्चों उसमें कोई योगदान नहीं है, तो इसलिए हमने एक को छोड़ दिया, ठीक है। तो यहां पर one minus four y square greater than equal to zero होना चाहिए था।
अब मैंने असमिका के प्रत्येक पद में माइनस एक का गुणा किया। ग्यारहवीं क्लास में बच्चों आप पढ़ चुके हो कि यदि हम माइनस का गुणा करते हैं तो असमिका का चिन्ह बदल जाता है। तो ये हो गया फोर वाई स्क्वायर माइनस एक less than equal to zero. अब इसको लिख दिया मैंने टू वाई प्लस एक, टू वाई माइनस एक के रूप में। तो यहाँ से हमारे पास में दो बिंदु आए, माइनस एक बटे दो और एक बटे दो। अब यहाँ पर हमने प्लस माइनस प्लस लगाया, हमें ऋणात्मक वाला चाहिए था तो हमारे पास माइनस एक बटे दो से एक बटे दो आया। तो I think प्रत्येक बच्चे को ये वाली चीज़ तो समझ में आ गई होगी अच्छे से। पहले मुझे ये बताओ कि ये वाली चीज़ आपको समझ में आई या नहीं आई। चलो इसको अभी के लिए मैं छोड़ देता हूं, ठीक है। पहले मुझे ये बताओ कि आपको ये वाली चीज समझ में आई या नहीं आई। यहां तक आपको समझ में आ गया? यहां तक समझ में आ गया बच्चों आपको? आ गया? अच्छा, अब देखो, अब यहां पर y आ रहा है हर में, ठीक है, और यदि ये f ऑफ y है तो इसको परिभाषित होने के लिए y जो हर में है उसको शून्य के बराबर नहीं होना पड़ेगा। तो इसका मतलब y शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए, ठीक है। Y बच्चों शून्य के बराबर नहीं होना चाहिए। यदि y शून्य के बराबर हो गया तो उस पर हमारा x परिभाषित नहीं होगा, ठीक है। तो y not equal to हो जाएगा जीरो के, तो इसलिए यहां पर माइनस में जीरो भी आया था, ठीक है। अब क्लियर है? अच्छा, अब बच्चों एक f ऑफ x ये दे रखा है, इसका आपको प्रांत और परिसर ज्ञात करना है, ठीक है। तो सबसे पहले बात करते हैं प्रांत की। तो 9 minus x square greater than equal to zero होना चाहिए। फिर से माइनस का गुणा करेंगे तो एक्स स्क्वायर माइनस नौ लेस देन इक्वल टू जीरो होना चाहिए। तो x प्लस तीन एक्स माइनस तीन लेस देन इक्वल टू हो जाएगा जीरो के। संख्या रेखा माइनस तीन तीन प्लस माइनस प्लस, तो x बिलोंग्स टू हो जाएगा माइनस तीन से लेकर के प्लस के तीन तक। तो ये तो आ गया इसका प्रांत। अब बात करते हैं परिसर की। तो परिसर के लिए इसको y के बराबर करेंगे तो y बराबर हो गया वर्गमूल नौ माइनस एक्स स्क्वायर। अब सेकंड स्टेप में हम x को y के पदों में लिखेंगे, तो दोनों पक्षों में वर्ग करते हैं तो y स्क्वायर बराबर नौ माइनस एक्स स्क्वायर हो जाएगा। तो एक्स स्क्वायर बराबर आ गया नौ माइनस वाई स्क्वायर के, तो x बराबर हो गया वर्गमूल नौ माइनस वाई स्क्वायर के। अब फिर से यहां पर परिभाषित करना है तो नौ minus y square greater than equal to zero होना चाहिए। तो यहां पर ये हो जाएगा फिर से वाई स्क्वायर माइनस नौ less than equal to zero.
तो यहाँ पर आ गया y plus तीन, y minus तीन less than equal to zero. तो फिर माइनस तीन प्लस का तीन प्लस माइनस प्लस, तो ये बच्चों क्षेत्र आ गया, तो y belongs to हो गया माइनस तीन से प्लस का तीन, ठीक है, ये हमारा आंसर आ जाएगा, ठीक है। अच्छा बच्चों, आपको यहाँ पर यदि इस प्रश्न में फलन का परिसर ज्ञात करने में इस तरीके से दिक्कत हो रही है ना, तो मैं आपको सबसे बढ़िया तरीका बताता हूं। आप इस फलन का ग्राफ बना लो, ठीक है, क्योंकि ग्राफ जो हमें आंसर मिलता है ना वो वास्तव में बहुत टॉप होता है, ठीक है। तो आपके पास दूसरा तरीका ये है कि आप y बराबर x बटे वन प्लस एक्स स्क्वायर का ग्राफ बना लो, ठीक है। उसके अलावा इसका परिसर ज्ञात करने के और भी बच्चों हमें काफी सारे तरीके आते हैं, ठीक है, और उन तरीकों को आप पांचवें अध्याय सम अवकलन में पढ़ोगे, ठीक है। तो यदि आपको ये तरीका समझ में नहीं आ रहा है तो परेशान होने की बात नहीं है, पांचवें अध्याय के पश्चात आपको एक तरीका और मिल जाएगा, ठीक है। ठीक है बच्चों, अब समय हो गया बच्चों आपकी थर्ड क्विज का, तो आप मुझे इसका आंसर बताइए। फलन एफ ऑफ एक्स बराबर वर्गमूल 25 माइनस एक्स स्क्वायर का परिसर क्या होगा? इसका बच्चों आप मुझे आंसर बताइए, कौन सा विकल्प बच्चों आपका सही होगा? तीसरे नंबर की क्विज है बच्चों आपकी, बताइए बच्चों इसका आंसर। अच्छा बच्चों वेट, एक गलतियां हो गई यहां पर। देखो गलती क्या हुई, आप लोगों ने ध्यान नहीं दिया, यहां पर बोल दिया y belongs to होगा माइनस तीन से लेकर तीन तक। बच्चों y क्या है, y आपका वर्गमूल नौ माइनस एक्स स्क्वायर, ये क्या है, एक वर्गमूल फलन है, और वर्गमूल फलन हमेशा धनात्मक होता है। वर्गमूल फलन बच्चों हमेशा धनात्मक होता है, तो इसका मतलब y का मान हमेशा greater than equal to zero होगा, तो y का मान माइनस तीन नहीं हो सकता, ठीक है। काफी बच्चों ने एक गलती की थी और इसलिए मैं देखना चाह रहा था कि कौन बच्चा इस गलती को पकड़ता है, ठीक है। कई बच्चों ने नहीं पकड़ा, सब आंसर बता रहे हैं माइनस तीन से तीन, माइनस तीन से तीन। अरे बेटा आपको ग्यारहवीं क्लास में बताया गया होगा कि वर्गमूल फलन एक धनात्मक फलन होता है, तो वो greater than equal to zero होता है, तो इसका मतलब उसका मान ऋणात्मक नहीं हो सकता। तो ये बच्चों इसका परिसर नहीं होगा, इसका परिसर होगा जीरो से लेकर के तीन तक, ठीक है। ये बच्चों इसका परिसर होगा।
ओके बच्चों, ये इसका परिसर होगा। ठीक है, क्लियर। इसी प्रकार जैसे आपके पास क्विज का क्वेश्चन आया ना ये वाला, तो यहां पर देखो एफ ऑफ एक्स बराबर वर्गमूल 25 माइनस एक्स स्क्वायर था। तो पहली बात वर्गमूल फलन है, वर्गमूल फलन है तो ये हमेशा धनात्मक होगा, तो y greater than equal to zero हो जाएगा, greater than equal to zero होगा, ऋणात्मक होगा। ठीक है, अब देखो यहां पर हमें y परिसर ज्ञात करना है, तो 25 माइनस एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा y square के, तो एक्स स्क्वायर बराबर हो जाएगा 25 माइनस वाई स्क्वायर के, तो x बराबर हो गया वर्गमूल 25 माइनस वाई स्क्वायर। अब 25 minus y square greater than equal to होना चाहिए जीरो के, यानी वाई स्क्वायर माइनस पच्चीस लेस देन इक्वल टू होना चाहिए जीरो के, तो ये हो गया y प्लस पाँच वाई माइनस पाँच less than equal to zero. यहाँ पर आ गया पाँच माइनस पाँच, यहाँ पर आ गया पाँच प्लस माइनस प्लस, तो ये वाला क्षेत्र आ गया, तो y belongs to हो गया माइनस पाँच से प्लस का पाँच। बट y का मान तो जीरो से बड़ा या बराबर होना चाहिए, तो y belongs to हो जाएगा जीरो से लेकर के पाँच तक। तो कौन सा विकल्प सही होगा बच्चों? ए विकल्प। ठीक है, ए विकल्प इसका सही उत्तर होगा। ओके बच्चों, अब आज की क्लास को बच्चों मैं यहीं पे समाप्त करने जा रहा हूं। फलनों के प्रकार चार होते हैं, उनको मैं आपको बता देता हूं, बाकी इनके बारे में हम अगली क्लास में डिस्कशन करेंगे। ठीक है, तो पहला होता है बच्चों एक एक ही फलन, दूसरा होता है बहु एक एक ही फलन, तीसरा होता है आच्छादक फलन और चौथा होता है बच्चों अंतर्क्षेपी फलन, अंतःक्षेपी फलन। ठीक है, ये बच्चों चार आपके फलनों के प्रकार होते हैं। ठीक है, एक एक ही फलन, आच्छादक फलन, बहु एक ही फलन और अंतःक्षेपी फलन। अब क्या होते हैं ये फलन, इनके बारे में बच्चों हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे। ठीक है, तो आज की क्लास को बच्चों मैं यहीं पे समाप्त करने जा रहा हूं। अगली क्लास में हम लोग इन फलनों के बारे में सारी बातें डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो बच्चों उम्मीद है कि आज आपको फलन का प्रांत और परिसर निकालना समझ में आ गया होगा। अब एक बार बच्चों इस अध्याय की बात कर लेते हैं। तो इस अध्याय में देखो सबसे पहले तो हमने पढ़ा था समुच्चय के बारे में कि समुच्चय क्या होता है। यहाँ पर बच्चों हमने पूरी ग्यारहवीं का रिवीजन किया था। इसके पश्चात बच्चों हमने संबंध के बारे में पढ़ा कि संबंध क्या होता है, समुच्चयों का कार्तीय गुणनफल कैसे करते हैं, संबंध का प्रांत, सहप्रांत व परिसर क्या होते हैं तथा संबंधों के कौन-कौन से प्रकार होते हैं। यहाँ पर बच्चों मैंने आपको काफी सारे संबंधों के प्रकार बताए थे, जैसे कि रिक्त संबंध क्या होता है, सार्वत्रिक संबंध क्या होता है, तत्समक संबंध क्या होता है, स्वतुल्य संबंध, सममित संबंध, संक्रामक संबंध, प्रतिसम्मित संबंध और तुल्य संबंध। ये सारे बच्चों हमने संबंधों के प्रकार देखे थे। इसके बाद अब हम बच्चों बात कर रहे हैं फलन के बारे में, जिसमें सबसे पहले तो हमने ये समझा कि फलन होता क्या है, एक विशेष प्रकार का संबंध होता है। ठीक है, उसके बाद हमने फलन का प्रांत, सहप्रांत व परिसर निकालना सीखा। अब बच्चों आज की क्लास में हम फलनों के प्रकार देखने वाले हैं। इसके बाद आगे आने वाली क्लासेज में हम फलनों का संयोजन देखेंगे, यानी कि दो फलनों को कैसे संयोजित किया जाता है ये सीखेंगे। और उसके अलावा बच्चों हम प्रतिलोम फलन के बारे में बात करेंगे। ठीक है बच्चों, तो ये हम फलन के अंतर्गत पढ़ने वाले हैं। इसके पश्चात बच्चों हम एक छोटा सा टॉपिक और है, द्विआधारी संक्रियाएं, ये देखेंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आपका ये अध्याय चलने वाला है। ओके रौनक बेटा, ओके, कोई नहीं, अभी मैंने स्टार्ट नहीं किया है पढ़ाना। ठीक है, ओके बच्चों, अब आज हम फलनों के प्रकार पढ़ने वाले हैं और उन पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न देखने वाले हैं। ओके बच्चों, अब आज की क्लास की शुरुआत करता हूं बच्चों मैं क्विज के माध्यम से। तो सभी बच्चे तैयार रहेंगे क्विज के लिए। देखो मैंने बोला था कि हम काफी सारे क्विज करने वाले हैं, तो बिल्कुल बच्चों हम काफी सारे क्विज करेंगे। ठीक है, तो आज की क्लास का आरंभ होता है इस क्विज के साथ। तो ये रहा बच्चों आपके पास आज की क्विज का पहला क्वेश्चन। यदि f of x बराबर x प्लस एक अपॉन एक्स माइनस एक हो तो आपको f of f of तीन का मान बताना है, क्या होगा? तो बताइए बच्चों इसका मान क्या होगा? जतिन बेटा, यदि आपको इंजीनियर बनना है तो आप इंजीनियर बन जाओगे, आप घबराओ मत। Doubtnut के साथ बच्चों आप पढ़ाई करते रहो, आप जेईई मेन का एग्जाम देना। हमारे यहाँ बेस्ट फैकल्टी है जेईई मेन के लिए भी, आप जेईई मेन क्रैक कर लेना। उसके बाद जब आपका कॉलेज में एडमिशन हो जाएगा तो कॉलेज में बच्चों फीस नहीं लगती है। यदि आपका एनआईटी और आईआईटी कॉलेज है तो वहाँ पर बिल्कुल नाम मात्र फीस लगती है, मात्र नौ दस हजार रुपये लगते हैं बच्चों बस आपके, और वो भी आपको गवर्नमेंट की तरफ से स्कॉलरशिप के द्वारा वापस लौटा दिए जाते हैं। ठीक है, तो बस आपको तैयारी करनी है, सिलेक्शन लेना है, पैसे नहीं लगते इंजीनियरिंग में। ठीक है, तो काफी बच्चे विकल्प ए सही बता रहे हैं। चलो बच्चों चेक करते हैं कौन सा विकल्प सही है। कुछ बच्चे बी विकल्प भी बता रहे हैं, चलो देखते हैं कौन सा विकल्प सही है। ठीक है, तो देखो हमें करना क्या है, हमें निकालना है एफ ऑफ एफ ऑफ तीन का मान। तो सबसे पहले तो बच्चों हम एफ ऑफ तीन का मान निकालेंगे। तो एफ ऑफ तीन बराबर हो जाएगा, देखो एक्स की जगह तीन रख दो, तो तीन रखा तो ये हो गया तीन प्लस एक बटे तीन माइनस एक। अब तीन और एक चार, तीन में से एक गए तो दो, दो दूनी चार, तो हमारे पास क्या आ गया, दो आ गया। एफ ऑफ तीन का मान कितना आ गया, दो आ गया। इसका मतलब मुझे अब एफ ऑफ दो निकालना है। अब एफ ऑफ दो देखो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो प्लस एक बटे दो माइनस एक, दो और एक तीन, दो में से एक गया तो एक, तो हमारा आंसर क्या आया, तीन आया। इसका मतलब बच्चों ए विकल्प हमारा सही होगा, बी विकल्प सही नहीं होगा। ठीक है, तो जो बच्चे बी विकल्प बता रहे हैं उनका गलत है, ए विकल्प सही होगा। बिल्कुल मैं देख रहा हूं मनोज कुमार ने बिल्कुल सही आंसर बताया, सत्यम ने बताया, प्रतिमा ने बताया, काफी बच्चों ने ए ऑप्शन बताया। तो ए बच्चों बच्चों सही आंसर होगा। अंशिका ने ए बताया है, अश्विनी तिवारी ने ए बताया, तो ए ऑप्शन सही होगा। ठीक है बच्चों, ओके। अब हम चलते हैं बच्चों आगे। देखो बच्चों, मैंने आपको पिछली क्लासेज में फलन के बारे में बताया कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में संबंध एक विशेष प्रकार का संबंध, समुच्चय ए से समुच्चय बी में फलन एक विशेष प्रकार का संबंध होता है जिसमें समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का केवल और केवल एक प्रतिबिंब होता है समुच्चय बी में। ठीक है, तो उसे बच्चों हम फलन कहते हैं। एक समुच्चय ए से समुच्चय बी का संबंध एफ एक फलन कहलाता है यदि समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक और केवल एक प्रतिबिंब हो, उसे बच्चों हम फलन कहते हैं। अच्छा बच्चों, फलन की पहचान करने का मैंने एक तरीका आपको ग्राफीय विधि से बताया था। मैंने आपको पिछली क्लास में बताया कि यदि आप दिए गए, चाहे आपको कोई भी व्यंजक दिया गया हो, उसका यदि आप ग्राफ बनाते हो और y अक्ष के समांतर खींची गई रेखा ग्राफ को ठीक एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करे, कितने बिंदु पर? ठीक एक बिंदु पर, तो दिए गए व्यंजक का ग्राफ एक फलन का ग्राफ होता है। जैसे कि मान लो आपको दिया जाए एक्स स्क्वायर, आपको ये बताना है कि क्या ये फलन है या नहीं है, तो y बराबर आपको एक्स स्क्वायर दे रखा है। आप बच्चों इसका पहले ग्राफ बनाओ, तो इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार का बनेगा। ठीक है, इस प्रकार का इसका ग्राफ बन जाएगा। अब यदि आप कोई भी y अक्ष के समांतर रेखा खींचोगे, मान लो ये खींचा, ये खींचा, देखो ये x अक्ष है, ये y अक्ष है, चाहे आपने ये रेखा L1 खींची, चाहे L2 खींची, चाहे यहाँ पर L3 खींची, चाहे L4 खींची, कुछ भी खींचो आप, ग्राफ को केवल एक बिंदु पर ही काट रहा है, ज्यादा बिंदुओं पर नहीं काट रहा है। तो इसका मतलब ये जो y बराबर एक्स स्क्वायर है, ये एक फलन है। तो f ऑफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर। अच्छा बच्चों, इस फलन का हमने नाम क्या रखा था ग्यारहवीं क्लास में? वर्ग फलन। क्या नाम रखा था इसका हमने? वर्ग फलन।
ठीक है, तो इसे बच्चों वर्ग फलन कहते हैं और ये एक फलन है। ओके, तो फलनों की पहचान करने का एक तरीका तो ये है कि आप तीर आरेख द्वारा देखो, दूसरा तरीका ये कि आप उसका ग्राफ बना के भी देख सकते हो। ठीक है, ये दो बच्चों आपके तरीके हैं। क्या होता है फलन? फलन एक विशेष प्रकार का संबंध होता है जिसमें समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का केवल और केवल एक प्रतिबिंब होता है समुच्चय बी में। ओके, सभी को क्लियर है? ठीक है, अब बच्चों हम लोग बात करते हैं फलनों के प्रकार की। तो फलनों के प्रकार में सबसे पहला प्रकार है एकैकी फलन, उसके बाद आता है आपका बहु एकैकी फलन, फिर उसके बाद आता है आच्छादक फलन, और फिर आता है बच्चों अंतरक्षेपी फलन। ठीक है, इसे हम अंतःक्षेपी फलन भी कहते हैं, अंतःक्षेपी फलन। ठीक है, और एकैकी फलन को हम एकक फलन भी बोलते हैं, एकक फलन। ठीक है, इसको हम बहु एकक भी बोलते हैं और अन एकक भी बोलते हैं। ठीक है, एक से ज्यादा, अनेक, अनेक भी बोल देते हैं इसको। ठीक है बच्चों, तो ये आपके चार फलनों के प्रकार होते हैं। अब एक एक करके हम प्रत्येक प्रकार के फलन को समझेंगे अच्छे से। ठीक है, तो सबसे पहले देखते हैं एक एक ही फलन को कि एक एक ही फलन क्या होता है। तो जैसा कि बच्चों में नाम से पता लग रहा है एक ही, यदि मैं इसका संधि विच्छेद करूं तो संधि विच्छेद क्या होगा इसका, एक प्लस एक, ये होगा। देखो एक एक का संधि विच्छेद क्या होता है, एक प्लस में एक, ए प्लस ए मिलके आई बनाते हैं, तो यही चीज है, एक प्लस एक। अब एक प्लस एक का मतलब क्या है, हमें एक और एक दो, एक और एक को जोड़ना है क्या? नहीं, इसका मतलब यह है बच्चों कि समुच्चय ए के एक अवयव का, समुच्चय ए के एक अवयव का समुच्चय बी के केवल एक अवयव के साथ में कनेक्शन होगा, एक का एक के साथ कनेक्शन होगा, एक का एक के साथ संबंध। ठीक है, तो यहां पे लिख सकते हैं इसको हम, एक प्लस एक का मतलब है एक का एक के साथ संबंध। अब आप लोग ऐसे मत सोचने लग जाना कि एक का एक के साथ संबंध हो, ये नहीं कह रहा हूं मैं। इसका मतलब ये देखो, आप सही से लिख लो, मुझे पता है कई बच्चे कंफ्यूज हो जाएंगे इसमें। चलो आप ऐसे लिखो इसको, एक अवयव का एक अवयव का एक अवयव के साथ संबंध, ठीक है, एक अवयव के साथ संबंध क्या कहलाता है? एकैकी फलन कहलाता है। अर्थात बच्चों ये कि समुच्चय ए में कोई भी आप अवयव उठा लो, उसका समुच्चय बी के एक अवयव के साथ होना जरूरी है, ठीक है। अब देखो दो के साथ तो वैसे ही नहीं हो सकता, क्योंकि यदि समुच्चय ए के एक अवयव का दो के साथ संबंध हुआ तब तो फलन ही नहीं रहेगा। अब एक ही फलन में फिर और क्या नया है? एक ही फलन में बच्चों ये नया है कि समुच्चय ए के केवल एक अवयव का एक के साथ ही संबंध होना जरूरी है। जैसे कि मैं देखो यहां पर एक फलन लिखता हूं, ये मेरा समुच्चय ए है, ये मेरा समुच्चय बी है, ठीक है। यहां पर मेरे पास है एक दो तीन चार, यहां पर मैंने लिख रखा है पांच छह सात और आठ। अब मैं कह रहा हूं एक का पांच के साथ है, दो का सात के साथ है, तीन का छह के साथ है, चार का आठ के साथ है। तो यहां पर देखो एक अवयव का एक अवयव के साथ ही संबंध है, तो इस प्रकार के फलन को हम एकैकी फलन कहते हैं। अच्छा बच्चों, यदि मैं यहां पर यह कहता कि भाई दो का पांच के साथ भी संबंध है, तो यहां पर देखो ये फलन तो है बट अब ये एकैकी नहीं है। क्यों? क्योंकि एक और दो दोनों का संबंध पांच के साथ है, तो अब ये एकैकी नहीं होगा, ठीक है। तो एकैकी फलन होने के लिए जरूरी है कि एक का एक के साथ संबंध हो, ओके, एक का एक के साथ संबंध हो। ओके बच्चों, समझ में आ गया सही बच्चों को एकैकी फलन क्या होता है? बताओ मुझे, सभी को समझ में आ गया एकैकी फलन क्या होता है? आ गया, ठीक है बेटा। जेई का एग्जाम आप तीन बार दे सकते हो, क्लियर है? बहुत अच्छे। अब बच्चों हम समझते हैं बहु एकैकी फलन को। तो यदि कोई फलन एकैकी नहीं है तो वो क्या होगा? बहु एकैकी होगा। यदि कोई फलन बच्चों एकैकी नहीं है तो वह फलन बहु एकैकी होगा, ठीक है। तो यदि कोई फलन एकैकी नहीं है तो वह बहु एकैकी होगा। ओके बच्चों, ओके क्लियर। अब देखो हमने यहां पर क्या देखा, हमने यहां पर यह देखा कि या तो फलन होगा एकैकी या फलन होगा बहु एकैकी। क्लियर बच्चों? यानी कि ऐसा कभी नहीं हो सकता कि एक फलन एकैकी भी हो और बहु एकैकी भी हो, ऐसा बच्चों कहीं नहीं होगा। या तो फलन होगा एकैकी या फलन होगा बहु एकैकी। ठीक है, या तो फलन होगा एकैकी या फलन होगा बच्चों बहु एकैकी। चलो अब इनको उदाहरण द्वारा समझते हैं। तो यहां पर देखो कुछ उदाहरण दिए गए, इनके माध्यम से हम समझते हैं कि कौन से फलन एकैकी हैं और कौन से फलन बहु एकैकी हैं। ठीक है, तो यहां पर देखो एक का संबंध किसके साथ है, ए के साथ। दो का संबंध किसके साथ है, बी के साथ। तीन का संबंध डी के साथ है। अब चार का संबंध सी के साथ है। अब यहां पर देखो एक का एक के साथ एक ही लाइन आई, दो का बी के साथ केवल एक लाइन, तीन का डी के साथ केवल एक लाइन, चार का सी के साथ केवल एक लाइन। तो इसका मतलब एक अवयव का केवल एक के साथ में कनेक्शन है। देख लो, केवल एक के साथ में कनेक्शन है, तो इसका मतलब ये एक ही है। ओके, ये क्या है बच्चों, एक ही। सेकंड वाले को देखो, अब यहां पर देखो एक का बी के साथ है और दो का भी बी के साथ है, दो अवयवों का एक अवयव के साथ संबंध है, तो ये एक ही फलन नहीं है। तो क्या है फिर ये, बहु एकैकी। क्या है बच्चों, ये बहु एकैकी है। ठीक है, अब आप लोग मुझे बताइए कि थर्ड वन क्या होगा, तीसरे वाला क्या होगा ये बताइए, एकैकी होगा या बहु एकैकी होगा? बताइए बच्चों तीसरा क्या होगा, एकैकी या बहु एकैकी? बच्चे कह रहे हैं सर बहु एकैकी है, बहु एकैकी है, सभी बच्चे बहु एकैकी कह रहे हैं। क्लियर? तो इसका मतलब बच्चों को अब अच्छे से समझ में आ गया कि एकैकी क्या है और बहु एकैकी क्या है। तो जी हाँ बच्चों, यहां पर देखो एक का भी एक ए के साथ है और दो का भी ए के साथ संबंध है, तो दो अवयवों का एक के साथ संबंध, तो ये हो गया बहु एकैकी। ओके, अब चौथे वाले को देखो, इसमें बताओ मुझे क्या है, एकैकी है बहु एकैकी है? एकैकी है। क्लियर?
क्लियर बच्चों, एक एक ही है ये, ठीक है। देखो कैसे है, एक का बी के साथ है, दो का सी के साथ है, तीन का ए के साथ है, चार का डी के साथ। देखो सबसे टॉप रहेगा, आप ऐसे लिख लो तो एक का है बी के साथ, दो का है सी के साथ, तीन का है ए के साथ, चार का है डी के साथ। तो देखो कोई चीज रिपीट हुई क्या, कोई चीज दोबारा आई क्या? नहीं आई। नहीं आई तो मतलब क्या है, ये एक ही है। क्या है, एक ही। तो चौथा वाला हो जाएगा बच्चों एक ही। तो इस प्रकार से बच्चों आप एकैकी और बहु एकैकी की पहचान कर सकते हो यदि आपको फलन तीर आरेख के रूप में दिया गया है तो। यदि आपको फलन तीर आरेख के रूप में दिया गया है तो आप इस प्रकार से एकैकी और बहु एकैकी की जांच कर सकते हो। बट मान लो आपके पास फलन तीर आरेख में नहीं दिया गया हो तो कैसे जांच करेंगे? तो उसके लिए बच्चों हम देखते हैं एकैकी फलन या बहु एकैकी फलन के परीक्षण के चरण, ठीक है। तो पहला देखिए, पहला कंसेप्ट मैं आपको कई लिखा रहा हूं, वैसे तो आपकी किताब में केवल एक ही दे रखा है, बट मैं आपको तीन तरीके बताऊंगा परीक्षण करने के, एकैकी और बहु एकैकी के, ठीक है। क्योंकि देखो मैं यहां पर आपको प्रतियोगी परीक्षाओं के लिए भी तैयार कर रहा हूं, ठीक है। तो हो सकता है प्रतियोगी परीक्षा में जो किताब में तरीका दे रखा है वो बढ़िया ना हो, तो इसलिए मैं आपको दूसरे और तीसरे तरीके भी बता रहा हूं इसके परीक्षण के, ठीक है। तो पहला तरीका देखो क्या है। पहला तरीका ये है बच्चों कि सबसे पहले आप मानना माना एफ ऑफ एक्स वन बराबर है एफ ऑफ एक्स टू के, ठीक है। तो जो आपको एफ ऑफ एक्स दिया गया होगा उसमें आप एक एक्स वन रख देना, एक एक्स टू रख देना, इसको आगे सॉल्व करना, और सॉल्व करने पर यदि आपके पास एक्स वन बराबर एक्स टू आ जाए, यदि एक्स वन बराबर एक्स टू हो तो फलन एकैकी होगा, एकैकी होगा। जैसे कि बच्चों मैं बात करूं एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स की, ठीक है। तो सबसे पहले आप यहां मानोगे कि x one comma x two दो संख्या है जो कि मान लो कैपिटल एक्स में है, मान लो एफ कोई फलन है जो कि एक्स से एक्स में परिभाषित है, ठीक है। तो यहां पर सबसे पहले आप मानोगे कि दो अवयव हैं एक्स के, एक्स वन और एक्स टू, जो कि एक्स के अंदर है, ठीक है। अब हम यहां पर लेंगे एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू। अब देखो एफ ऑफ एक्स वन क्या हो जाएगा, एक्स की जगह एक्स वन रखा तो ये हो गया एक्स वन बराबर एक्स टू रखा तो ये हो गया एक्स टू। तो एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू रखने पर हमारे पास क्या आ गया, एक्स वन बराबर एक्स टू। इसका मतलब ये फलन एकैकी है, क्या है बच्चों ये फलन? एक ही, ठीक है, एक का केवल एक के साथ संबंध है। ओके बच्चों, तो ये फलन एक ही है। और यदि नहीं आता है, अन्यथा अन्यथा बहु एकैकी होगा, अन्यथा बहु एकैकी होगा, ठीक है। चलो मैं एक और उदाहरण लेता हूं। मान लो हमने लिया एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर, फलन वही है, एक्स एक्स में परिभाषित है, ठीक है। अब मान लो मेरे पास एक्स वन और एक्स टू दो अवयव है एक्स के, ठीक है। तो सबसे पहले तो हम लोग एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू करेंगे। अब एफ ऑफ एक्स वन क्या हो जाएगा, एक्स वन का स्क्वायर बराबर में एक्स टू का स्क्वायर, ये हो जाएगा। अब यहां से एक्स वन का स्क्वायर माइनस एक्स टू का स्क्वायर बराबर जीरो हुआ, तो ये हो गया x one plus x two गुणा x one minus x two बराबर जीरो। तो यहां से एक्स वन बराबर माइनस एक्स टू भी आ रहा है। देखो एक्स वन बराबर एक्स टू तो आ ही रहा है, परंतु एक्स वन बराबर माइनस एक्स टू भी आ रहा है। इसका मतलब प्रत्येक स्थिति में एक्स वन बराबर एक्स टू नहीं है, तो इसका मतलब ये बहु एकैकी होगा। क्या होगा? बहु एकैकी। तो एक तरीका तो बच्चों आपका यह है एकैकी और बहु एकैकी की जांच करने का, ठीक है। अब आते हैं दूसरे तरीका पर। दूसरा तरीका है बच्चों फलन के ग्राफ के माध्यम से, ठीक है। तो यदि x अक्ष के समांतर खींची गई रेखा फलन के ग्राफ को केवल एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करे तो फलन एकैकी होगा। क्या होगा बच्चों? फलन एकैकी होगा। देखो मैं आपको ये स्टेप, ये दो तीन तरीके क्यों लिखवा रहा हूं, इसलिए लिखवा रहा हूं क्योंकि पेपर में ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी आते हैं आपके, ठीक है। तो यदि ऑब्जेक्टिव में क्वेश्चन आ जाए तो आपको इतना बड़ा करने की जरूरत नहीं है, क्या पता आपको फलन के ग्राफ आते हो तो डायरेक्ट फलन बनाओ, एक्स अक्ष के समांतर रेखा खींचो, यदि एक बिंदु पर काट रही है तो फलन एकैकी होगा, अन्यथा बहु एकैकी होगा, अन्यथा बहु एकैकी होगा। ओके, जैसे इन दोनों उदाहरणों को देखो, यदि एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स है तो देखो इसका ग्राफ कुछ इस प्रकार का बनता है, ये एक्स अक्ष ये वाई अक्ष, ठीक है। अब आप एक्स अक्ष के समांतर कोई भी रेखा खींचो, केवल एक जगह पर काटेगी, तो ये एकैकी है, ठीक है। इसका देखो, इसका ग्राफ कैसा बनता है, ऐसे बनता है, दोबारा बनाता हूं। देखो ये एक्स अक्ष है, ये आपकी वाई अक्ष है, कुछ इस प्रकार का ग्राफ बनता है। अब मैंने एक्स अक्ष के समांतर एक रेखा खींची, तो देखो एक यहां पर काटा, एक यहां पर काटा, एक से ज्यादा बिंदुओं पर काटा, तो ये बहु एकैकी है, ठीक है बच्चों। क्या है ये? बहु एकैकी। तो एकैकी और बहु एकैकी पहचान करने का दूसरा तरीका ये है। अभी बच्चों एक तरीका और है, तीसरा तरीका। तीसरा तरीका क्या है? तीसरा तरीका बच्चों ये है कि यदि एफ डैश एक्स मतलब कि एफ ऑफ एक्स का अवकलन या तो ग्रेटर देन जीरो हो या फिर f dash x less than zero हो, हो तो, हो तो एफ ऑफ एक्स एकैकी होगा। क्या होगा? एफ ऑफ एक्स एकैकी। अब देखो आपने किसी फलन का अवकलन ज्ञात करना ग्यारहवीं क्लास में सीख लिया था, इसलिए बच्चों मैंने आपको ये तरीका बताया। जब आप ग्यारहवीं क्लास में थे तब आपको ये चीज़ नहीं बताई गई होगी, बट अब आप बारहवीं क्लास में आ गए हो, आपको अवकलन के बारे में थोड़ा बहुत जानकारी है कि क्या होता है अवकलन। तो एक कंडीशन बच्चों आपकी ये भी है किसी फलन के एकैकी और बहुएकैकी ज्ञात करने की, कि यदि f dash x greater than zero हो या फिर लेस देन जीरो हो, हमेशा होने चाहिए, ठीक है, तो फलन क्या होगा? एकैकी होगा। ओके, और यदि बच्चों आपका एफ डैश एक्स कहीं पर ग्रेटर देन जीरो हो, कहीं पर लेस देन जीरो हो, तो उस केस में फलन बहु एकैकी होगा, ठीक है, तो उस केस में बहु एकैकी होगा, अन्यथा बहु एकैकी होगा। जैसे देखो इसी की बात कर लेते हैं, तो यहां पर f of x equal to x है, तो एफ डैश एक्स क्या हो जाएगा, यहां पर हो जाएगा एक। अब एक हमेशा धनात्मक रहने वाला है, एक्स के मान पर निर्भर करता है कि कुछ भी मान पर निर्भर नहीं करता। एक्स का आप कोई भी मान लेना, ये हमेशा एक ही रहेगा एफ डैश एक्स, तो इसका मतलब ये हमेशा ग्रेटर देन जीरो है, तो ये एक एक ही होगा, ठीक है। इसकी बात करें तो इसका एफ डैश एक्स हो जाएगा टू एक्स, अब ये x पर निर्भर कर रहा है, यदि आपने x zero से बढ़ा लिया तब तो ये धनात्मक होगा, और यदि आपने जीरो से छोटा ले लिया तो ये ऋणात्मक हो जाएगा। ठीक है, यानी कि ये क्या होगा, बहु एकैकी होगा। ठीक है, तो ये बच्चों तीन तरीके हैं एकैकी और बहु एकैकी जांच करने के। ओके बच्चों, ग्राफ कैसे बनाएंगे? बेटा ग्राफ बनाने के बारे में आपको ग्यारहवीं क्लास में बता दिया गया होगा। ग्राफ कैसे बनाते हैं हम लोग इसके बारे में ग्यारहवीं क्लास में बता दिया होगा, नहीं तो मैं आपको सिंपल सी हिंट देता हूं। आपने दसवीं क्लास में रैखिक समीकरण का ग्राफ बनाया था ना, तो जैसे आप रैखिक समीकरण का ग्राफ बनाते हो ऐसे ही फलन का ग्राफ बनता है। ठीक है, जैसे आप रैखिक समीकरण का ग्राफ बनाते हो वैसे ही फलन का ग्राफ बनता है। ओके ओके, सभी बच्चों को समझ में आया? रौनक, शुभम, उर्मिला, सचिन, हैप्पी, शिवम, सबको समझ में आया? मनोज, अंशिका, सबको समझ में आ गया? बहुत अच्छे। अब बच्चों हम चलते हैं आज की सेकंड क्विज पर। तैयार हो जाइए सही बच्चे सेकंड क्विज के लिए। ये रहा आपका क्वेश्चन। यदि एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू हो और इसका तात्पर्य एक्स वन बराबर एक्स टू हो for all x one comma x two belongs to A के लिए, तो एफ सच that ए से बी में कैसा फलन होगा? पहला है एकैकी एकक, दूसरा है अचर, तीसरा है बहुएकैकी, चौथा है इनमें से कोई नहीं। तो बताइए बच्चों कौन सा विकल्प सही होगा? हेमराज बेटा इसके लिए आपको बहुत मेहनत करनी पड़ेगी, तो आप मेहनत करिए, आप भी मेरे जैसे टीचर बन जाओगे। यस बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखते हैं इसका आंसर क्या रहने वाला है। तो बच्चों ने आंसर क्या बताया है? ए, ए बताया है बच्चों ने। हाँ बच्चों ए ही आंसर होगा। क्यों? क्योंकि देखो यही तो है एक एक ही फलन की कंडीशन कि यदि एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू और इसका तात्पर्य एक्स वन बराबर एक्स टू हो तो फलन एकैकी होता है। क्या होता है बच्चों? फलन एकैकी। ठीक है, तो ए विकल्प सही हो जाएगा। ओके क्लियर, बहुत बढ़िया। अब बच्चों हम लोग चलते हैं फलन के अगले प्रकार पर। अगला प्रकार है बच्चों हमारा आच्छादक फलन। अब आच्छादक फलन क्या होता है? आच्छादक फलन की बच्चों यदि आप किताबी परिभाषा की बात करोगे तो किताबी परिभाषा ये होती है कि f के अंतर्गत, f कोई आपका फलन है, ठीक है, मान लो f कोई फलन है जो कि a से b में परिभाषित है, ठीक है, तो यदि कोई फलन ए से बी में परिभाषित है तो समुच्चय बी में जितने भी अवयव हैं, यदि उनका पूर्व प्रतिबिंब समुच्चय ए में मौजूद है, समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव का पूर्व प्रतिबिंब समुच्चय ए में मौजूद है, तो वह फलन आच्छादक फलन कहलाता है। क्या कह रहा हूं बच्चों मैं, दोबारा सुनना। यदि किसी फलन जो कि ए से बी में परिभाषित है में समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव का समुच्चय ए के अवयवों के साथ संबंध है तो वह एक फलन होता है। क्या होता है बच्चों? तो वह एक कैसा फलन होता है? आच्छादक फलन होता है। ठीक है, मतलब यहां पर ये कि यदि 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 बच्चों फलन का परिसर, यदि फलन का परिसर समुच्चय बी के बराबर हो तो वह फलन क्या होता है? वह फलन बच्चों आपका आच्छादक फलन होता है। ठीक है, तो आप लोगों को याद रखना है कि समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी के प्रत्येक अवयव का समुच्चय ए के किसी ना किसी अवयव के साथ संबंध होना चाहिए। ओके बच्चों, तो वह फलन क्या होता है? वह फलन आपका आच्छादक फलन होता है। ठीक है, अच्छा फिर अंतःक्षेपी क्या होता है? अंतःक्षेपी बच्चों आपका ऐसा फलन होता है जिसमें यदि समुच्चय बी के किसी एक अवयव का भी समुच्चय ए के एक अवयव के साथ में संबंध ना हो तो उसे हम अंतःक्षेपी फलन कहते हैं। ठीक है, यदि मान लो कोई फलन है जो कि ए से बी में परिभाषित है, ठीक है, तो यदि बी के किसी एक अवयव का समुच्चय ए के साथ समुच्चय ए के साथ संबंध ना हो तो फलन अंतःक्षेपी होता है।
ओके बच्चों, क्या होता है फलन? अंतःक्षेपी होता है। जैसे कि देखो मैं यहाँ पर कुछ तीर आरेख द्वारा बना के बता रहा हूं आपको। ये मान लो समुच्चय ए है, ये समुच्चय बी है। यहाँ पर है एक दो तीन चार, यहाँ पर है पाँच छः सात और आठ। अब मान लो एक का छः के साथ है, दो का पाँच के साथ है, तीन का सात के साथ है, चार का आठ के साथ है। तो यहाँ पर देखो समुच्चय बी में जितने भी अवयव हैं उनका पूर्व प्रतिबिंब समुच्चय ए में मौजूद है। तो ये क्या है आपका? ये आपका आच्छादक फलन है, ठीक है। परंतु मान लो मेरे पास कोई फलन ऐसे हो, ये ए है, ये बी है, एक दो तीन चार पाँच छः सात और आठ। मैंने कहा एक का इसके साथ है, छः का इसके साथ है, तीन का भी छः के साथ है, चार का भी सात के साथ है, ठीक है। तो यहाँ पर देखो ये फलन तो है, बट यहाँ पर आठ का समुच्चय बी का एक अवयव है आठ, उसका पूर्व प्रतिबिंब यानी कि उस अवयव आठ का समुच्चय के किसी भी अवयव के साथ में संबंध नहीं है, तो ये अंतःक्षेपी होगा, ठीक है। अच्छा बच्चों, आपने एक चीज गौर करी कि यहां पर जो परिसर है एफ का वो क्या है, पांच छह सात और आठ, जो कि बी के बराबर है। तो यही तो मैंने बोला था कि यदि फलन का परिसर समुच्चय बी के बराबर हो तो वो आच्छादक फलन होता है, जबकि यहां पर ऐसा नहीं होता, ठीक है। क्लियर बच्चों, यहां पर ऐसा नहीं होता है। ओके, क्लियर आपको? तो सही बच्चों को समझ में आया कि आच्छादक और अंतःक्षेपी क्या होता है, समझ में आ गया। अब जैसे बच्चों ए या तो फलन एक ही होगा या फलन बहुएकी की होगा, इसी प्रकार या तो फलन आच्छादक होगा या होगा अंतःक्षेपी। ऐसा नहीं है कि कोई फलन आच्छादक भी हो जाए और अंतःक्षेपी भी हो जाए, ऐसा नहीं होगा। या तो फलन आच्छादक होगा या फिर होगा अंतःक्षेपी, ठीक है। क्लियर प्रत्येक बच्चे को? बहुत बढ़िया। अब बच्चों हम लोग चलते हैं एक उदाहरण पर, ठीक है। तो ये उदाहरण है, इसमें आपको बताना है कि कौन सा फलन आच्छादक है, कौन सा अंतःक्षेपी। तो यहां पर आपको समुच्चय बी को देखना है, बस एक्स टू समुच्चय को देखना है। तो यहां पर देखो एक्स टू में ई और एफ का प्रतिबिंब कोई है ही नहीं, तो ये आच्छादक नहीं होगा, अंतःक्षेपी होगा। बस सिंपल सा आपको ये देखना है। यहां पर आ जाओ, यहां पर भी नहीं है कोई भी, तो ये भी अंतःक्षेपी होगा। यहां पर आ जाओ, देखो ए का भी कनेक्शन है, बी का भी है, सी का भी है। आपको यहां से मतलब नहीं है कि यहां पर एक का दो के साथ हो रहा है, नहीं हो रहा, दो का अवयवों का एक के साथ कनेक्शन तो नहीं है, ये आपको नहीं देखना है। आपको आच्छादक और अंतःक्षेपी में केवल ये देखना है कि एक्स टू समुच्चय के सभी अवयव का कनेक्शन है या नहीं। तो सभी अवयव का कनेक्शन है तो आच्छादक है।
ठीक है, ऐसे यहां पर आ जाओ, देखो ए का है, बी का है, सी का है, डी का भी है, तो ये भी आच्छादक है। तो इस तरीके से बच्चों हम आच्छादक और अंतःक्षेपी की पहचान करते हैं। ओके बच्चों, अब ये तो हमने तब बताया जब बच्चों हमारे पास फलनों के तीर आरेख दिए गए थे। अच्छा, यदि फलनों के तीर आरेख नहीं दिए गए होते तो हम कैसे बताते? तो अब देखते कैसे बताते, उनका परीक्षण कैसे करते। तो इसके लिए बच्चों हम सबसे पहले क्या करेंगे, सबसे पहले दिए गए फलन को y के बराबर करेंगे। सबसे पहले हम दिए गए फलन को y के बराबर करेंगे। इसके पश्चात हम x को y के पदों में लिखेंगे। फिर उसके बाद y के सभी संभव मान ज्ञात करेंगे। अर्थात हम क्या करेंगे, अर्थात बच्चों हम दिए गए फलन का परिसर ज्ञात करेंगे। अर्थात दिए गए फलन का परिसर ज्ञात करेंगे। और यदि बच्चों आपका फलन का परिसर, यदि फलन का परिसर बराबर हो समुच्चय बी के, तो फलन आच्छादक होगा, आच्छादक होगा, अन्यथा, अन्यथा क्या होगा, अंतःक्षेपी होगा। ओके बेटा, तो इस तरीके से आप आच्छादक और अंतःक्षेपी की पहचान करोगे। ओके, क्लियर? प्रत्येक बच्चों क्लियर हो गई ये वाली चीज भी, बहुत अच्छे। अब बच्चों आपने अभी देखा कि एक ही फलन भी होता है और बहु एक भी होता है, आच्छादक भी होता है, अंतःक्षेपी भी होता है। अब बच्चों आपका फलन ऐसे भी हो सकता है कि वो एक ही आच्छादक हो या एक ही अंतःक्षेपी हो या बहु एक ही आच्छादक हो या बहु एक ही अंतःक्षेपी हो। तो अब हम इन उदाहरणों के माध्यम से ये भी समझते हैं क्या मिश्रित में भी कोई फलन है। तो देखो पहले वाला, पहले वाले को मैंने आपको बताया था कि ये एक ही है। उसके अलावा बच्चों मैंने आपको बताया कि ये अंतःक्षेपी भी है, तो ये हो जाएगा एक ही अंतःक्षेपी फलन। अब हम दोनों को मिक्स करके लिख रहे हैं, ठीक है। तो ये क्या होगा, एक ही अंतःक्षेपी होगा। ये मैंने आपको बहु एक बताया था, तो ये हो जाएगा बहु एक अंतःक्षेपी।
ठीक है, ऐसे यहां पर आओ, इसको मैंने आपको बहु एकैकी बताया था, उसके अलावा मैंने इसको आच्छादक बताया, तो बहु एकैकी आच्छादक है ये। और चौथे वाला ये बच्चों आपका एकैकी भी है और आच्छादक भी है, तो ये होगा एकैकी आच्छादक। और हमारे लिए इन चारों में जो सबसे ज्यादा महत्वपूर्ण है वो है एकैकी आच्छादक, क्योंकि इसी को बच्चों हम एकैकी आच्छादी, इसे अंग्रेजी में हम बाइजेक्टिव कहते हैं, बोलते हैं। ठीक है, एकैकी आच्छादी फलन, बाइजेक्टिव फंक्शन। ओके बच्चों, ये आपका इंपॉर्टेंट है। क्यों ये इसलिए इंपॉर्टेंट है बच्चों, क्योंकि आगे चलकर जब आप प्रतिलोम फलन पढ़ोगे तो प्रतिलोम फलन की सबसे इंपॉर्टेंट कंडीशन यही होती है कि फलन एकैकी आच्छादक होना जरूरी है, यानी कि एकैकी आच्छादी होना जरूरी है। ओके बेटा, अच्छा अब हम लोग चलते हैं बच्चों आज की थर्ड क्विज पर। तो इसका मुझे आंसर बताइए क्या होगा। यदि एफ कोई फलन है ए से बी में आच्छादक फलन होगा यदि, आपको बताना है इनमें से कौन सा विकल्प सही है। चार विकल्प हैं बच्चों आपके पास, बताइए कौन सा विकल्प सही है। एफ ऑफ ए बी का उपसमुच्चय हो, एफ ऑफ ए बराबर बी हो, F of B F of A का उपसमुच्चय हो, या फिर F of A not equal to B हो। बताइए कौन सा विकल्प सही होगा। आच्छादक फलन की कंडीशन क्या लिखाई मैंने बच्चों? आच्छादक फलन की कंडीशन थी कि एफ ऑफ ए बी के बराबर हो तो बी विकल्प सही हो जाएगा। ठीक है, एफ ऑफ ए क्या है? परिसर है, तो परिसर बी के बराबर होना जरूरी है, एफ ऑफ ए बराबर बी हो। ठीक है, तो बी ऑप्शन हमारा सही हो जाएगा। अब बच्चों हम लोग कुछ प्रश्नों पर चलते हैं। तो ये यहाँ पर देखो एक प्रश्न है कि मान लीजिए क्लास टेंथ के 50 विद्यार्थियों का समुच्चय ए है, मान लीजिए एफ कोई फलन है जो कि ए से एन में परिभाषित है, एफ ऑफ एक्स बराबर विद्यार्थी एक्स का रोल नंबर द्वारा परिभाषित एक फलन है, सिद्ध कीजिए कि एफ एकैकी है किंतु आच्छादक नहीं है। ठीक है, तो ये बच्चों हमें यहाँ पर सिद्ध करना है। अब देखो एक्स के सभी 50 विद्यार्थियों का समुच्चय, ठीक है, अब 50 विद्यार्थियों का रोल नंबर कहाँ से आरंभ होता है? देखो आप क्लास में यदि आपके 50 बच्चे हैं तो ऐसे तो बोलते हैं रोल नंबर 1 2 3 4 5 6 7 8 ऐसे करके 50 तक होता है। ठीक है, ऐसे होता है बच्चों। अब यहां पर देखो एक बच्चे का केवल एक ही रोल नंबर होता है, ऐसा तो नहीं है कि एक रोल नंबर वाले दो बच्चे हों, ऐसा नहीं होता ना, एक बच्चे का केवल एक ही रोल नंबर होता है। ठीक है, तो इसका मतलब ये एक ही तो है, बट क्या ये आच्छादक है? देखो बच्चों यहाँ पर कितने हैं हमारे पास में? पचास। कितने बच्चे हैं? केवल पचास। अब पचास क्या कैपिटल एन यानी प्राकृत संख्याओं के समुच्चय के बराबर हो सकता है क्या? नहीं हो सकता, तो ये आच्छादक नहीं है। तो एक एक की तो है परंतु आच्छादक नहीं है, क्योंकि यहाँ पर केवल पचास बच्चे हैं। ओके, ऐसे अगला प्रश्न देखते हैं। अब अगला प्रश्न है एफ ऑफ एक्स बराबर दो एक्स द्वारा प्रदत्त फलन एक एक की सिद्ध कीजिए। ठीक है, तो अब इस प्रश्न को करने के बच्चों हमारे पास तीनों तरीके हैं जो मैंने आपको पहले बता दिए। अच्छा, यदि हम किताब के तरीके से चलें तो सबसे पहले हम मानेंगे एफ ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू है, माना for all x one comma x two belongs to N के लिए। अब ये हो जाएगा दो एक्स वन बराबर दो एक्स टू, दो से दो कट गया तो आ गया एक्स वन बराबर एक्स टू, तो इसका मतलब फलन क्या हो गया? एक ही की। तो ये बच्चों हमारा सिद्ध हो गया। ठीक है, अगला प्रश्न देखो। अगला प्रश्न बच्चों ये है कि सिद्ध कीजिए एफ ऑफ एक बराबर एफ ऑफ दो बराबर एक हो तथा एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स माइनस एक द्वारा प्रदत्त फलन आच्छादक तो है परंतु एक एक ही नहीं है। ठीक है, तो यहाँ पर देखो बच्चों जब आप एफ ऑफ तीन डालोगे तो तीन माइनस एक दो आ जाएगा। ठीक है, एफ ऑफ चार डालोगे तो आपके पास चार माइनस एक तीन आ जाएगा। एफ ऑफ एक पर मान एक है, एफ ऑफ दो पर मान एक है। तो यहाँ पर देखो एक्स बराबर एक और दो पर सेम मान है तो ये एक एक ही तो नहीं है। परंतु बच्चों जैसे आप जैसे आप x के मान डाल रहे हो हमें दो तीन चार पाँच छह सात आठ नौ दस सब मिल रहे हैं, मतलब पूरा की पूरा n मुझे मिल जाएगा, तो ये आच्छादक है। ठीक है, तो ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे जिनमें हमने फलनों के प्रकार देखे। अब बच्चों आपके सामने आ रही है आज की लास्ट क्विज, तो इसका भी मुझे आंसर बताइए। ए समुच्चय दे रखा है आपको, बी समुच्चय दे रखा है, एफ ए से बी में एक फलन है एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स प्लस पांच, तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा विकल्प सही होगा। तो सही विकल्प के बारे में मुझे बताइए। सही विकल्प के बारे में बच्चों मुझे बताइए, जल्दी करिए बच्चों, आपका समय समाप्त हो रहा है। तो बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। अब देखो इसका आंसर कैसे देंगे, तो इसके लिए बच्चों हम लोग बना लेते हैं तीर आरेख। तो देखो एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स प्लस पांच है, अब एक्स की जगह हमें एक दो तीन रखना है, तो ए में है एक दो तीन, बी में क्या है छह सात आठ, एक रखा तो पांच और एक छह, मतलब एक का छह के साथ है, दो का सात के साथ है, तीन का आठ के साथ है। ठीक है, देखो समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का केवल एक के साथ संबंध है, तो ये एक एक ही है।
उसके अलावा सभी का संबंध आ रहा है समुच्चय बी में, तो ये आच्छादक है। तो कैसा फलन हो गया ये? एक ही आच्छादक फलन। तो बी विकल्प हमारा सही हो जाएगा। सही बच्चे आंसर बता रहे थे बी विकल्प, ठीक है। तो अब बच्चों यदि हम बात करें इस अध्याय की, तो अब तक हम क्या क्या पढ़ चुके हैं इस अध्याय में। देखो सबसे पहले हमने समुच्चय के बारे में जाना था। तो समुच्चय के बारे में वैसे तो आपने ग्यारहवीं क्लास में पढ़ लिया था, बट हमने यहाँ पर उसका रिवीजन किया था। इसके पश्चात बच्चों हमने संबंध के बारे में जाना कि संबंध क्या होता है, समुच्चय को कार्तीय गुणनफल हम कैसे करते हैं, संबंध का प्रांत, सहप्रांत और परिसर क्या होता है, संबंधों के प्रकार क्या होते हैं, इन सब के बारे में हमने यहाँ पर जाना था। इसके बाद बच्चों हमने फलन के बारे में जाना। यहाँ पर फलन का प्रांत, सहप्रांत, परिसर क्या होता है, इसके बारे में हमने जाना। फलनों के कौन कौन से प्रकार होते हैं ये हमने पिछली क्लास में पढ़ लिया था। अब आज की क्लास में बच्चों हम फलनों का संयोजन देखेंगे और उसके पश्चात हम किसी फलन का प्रतिलोम निकालना सीखेंगे। और फिर उसके बाद बच्चों एक टॉपिक और रह जाएगा आपका, द्विआधारी संक्रियाएं। ये भी बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसे भी हम आगे की क्लासेज में जानेंगे। बेटा मैं ncert की एक्सरसाइज को करवाऊंगा, बट लास्ट में करवाऊंगा, ठीक है। जब ये अध्याय समाप्त हो जाएगा तो उसके बाद मैं आपको ncert की एक्सरसाइज ही करवाऊंगा। ओके बेटा, okay. Good morning Dilip, good morning वकील। ओके ठीक है। हाँ तो बच्चों आज हम क्या पढ़ने वाले हैं, आज हम सबसे पहले जानेंगे फलनों का संयोजन, उसके पश्चात हम लोग उन पर आधारित कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न डिस्कस करेंगे, ठीक है। तो सभी बच्चे तैयार हैं फलनों का संयोजन पढ़ने के लिए? तैयार हैं? तैयार हैं? ठीक है। तो तई आज की क्लास की शुरुआत कर, करते हैं बच्चों में क्विज के माध्यम से। तो जो आपने पिछली क्लास में पढ़ा था उसी पर रिलेटेड एक क्विज है, इसका मुझे आंसर दीजिए, उसके बाद हम आज की क्लास को आरंभ कर देंगे, ठीक है। तो ये रहा बच्चों आपके पास क्विज का क्वेश्चन। देखो आज काफी सारे क्विज हम करने वाले हैं, तो ये उन्हीं में से क्विज है कि एफ कोई फलन है जो एफ ऑफ एक्स बराबर दो एक्स प्लस तीन से परिभाषित है, तो आपको बताना है कि किस प्रकार का फलन है। बताइए बच्चों ये किस प्रकार का फलन है। एफ ऑफ एक्स बराबर दो एक्स प्लस तीन है, ये किस प्रकार का फलन है?
बच्चों आपका समय होता है यहाँ पे समाप्त। तो काफी बच्चों ने बी ऑप्शन बताया है। अच्छा, हम्म, बी ऑप्शन। और किसी बच्चे का कुछ और आंसर आया? ए ऑप्शन आंसर आया है। अच्छा, विकल्प ए सही है। किसी का बी, किसी का ए, किसी का बी, किसी का ए। तो चलो देखते हैं बच्चों कौन सा ऑप्शन सही है। तो देखो बच्चों हमारे पास क्या दिया गया, एक फलन दिया गया जो कि n से n में परिभाषित है और f of x बराबर क्या है, दो एक्स प्लस तीन है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग बनाएंगे एक टेबल। ये हमने एक टेबल बनाई, एक तरफ लिखेंगे हम f of x, एक तरफ लिखेंगे x, ठीक है। तो यहां पर देखो जब मैंने x बराबर एक रखा, क्यों? क्योंकि x कहां से लिया जा सकता है, बिलोंग्स टू n से, मतलब x का मान एक, दो, तीन, चार इस तरीके से हो सकता है। तो जब मैंने x बराबर एक रखा यहां पर, तो यहां पर क्या मिलेगा, दो एकम दो, तीन और दो पांच, दो रखने पर दो दूनी चार और तीन सात, तीन रखने पर क्या मिलेगा, तीन दूनी छह और तीन नौ मिलेगा, चार रखने पर ग्यारह मिलेगा, पांच रखने पर तेरह मिलेगा, ठीक है। तो इस प्रकार से बच्चों हमारा एफ ऑफ एक्स मिलेगा। अब क्लियरली हमें नजर आ रहा है कि ये फलन क्या है, एकैकी है, परंतु क्या ये आच्छादक है? क्या बच्चों ये फलन आच्छादक है? देखो आच्छादक फलन होने के लिए फलन के परिसर को सहप्रांत के बराबर होना पड़ेगा, ठीक है। बट यहां पर फलन का परिसर देखो क्या आ रहा है, पांच, सात, नौ, ग्यारह, तेरह, पंद्रह, सत्रह, अठारह, उन्नीस, सत्रह, उन्नीस, इक्कीस, तेईस, पच्चीस, विषम संख्याएं आ रही हैं और वो भी पांच से आरंभ हो रही हैं। यहां पर सहप्रांत क्या है, पूरा एन, प्राकृत संख्याओं का समुच्चय। तो यहां पर बच्चों परिसर सहप्रांत के बराबर नहीं है, तो ये फलन आच्छादक नहीं हुआ, ये हुआ अंतःक्षेपी। क्या हो गया, ये फलन अंतःक्षेपी हो गया। तो कौन सा विकल्प सही है, ए विकल्प हमारा सही हो जाएगा। एक एक ही है पर ये आच्छादक नहीं है। क्लियर? प्रत्येक बच्चे को समझ में आया? जिन लोगों ने बी ऑप्शन बताया था उनको समझ में आया कि बी ऑप्शन क्यों सही नहीं होगा? समझ में आ गया सही बच्चों को? नागार्म समझ में आया आपको कि क्यों बी ऑप्शन इनकरेक्ट है? क्योंकि इस फलन का परिसर सहप्रांत के बराबर नहीं है। ओके, समझ में आ गया सही बच्चों को? बहुत अच्छे, बहुत अच्छे बच्चों, बहुत अच्छे। अब हम चलते हैं बच्चों हमारे कुछ टॉपिक्स पर जो कि हमने पिछली क्लास में पढ़े थे, उनका रिवीजन कर लेते हैं पहले। तो देखो, फलन हमने पढ़ा था कि समुच्चय ए से समुच्चय बी का संबंध एक फलन कहलाता है यदि समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक और केवल एक प्रतिबिंब हो। मैंने बच्चों आपको बताया कि यदि हमारे पास कोई संबंध समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित हो तो वह एक फलन तभी कहलाएगा जब समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का, जब समुच्चय ए के प्रत्येक अवयव का समुच्चय बी में एक और केवल एक प्रतिबिंब हो, तभी बच्चों वो फलन कहलाता है। उसके अलावा फलन की पहचान करने का मैंने एक दूसरा तरीका बताया था आपको ग्राफ के माध्यम से कि यदि y, यदि y अक्ष के समांतर खींची गई रेखा दिए गए व्यंजक के ग्राफ को एक से अधिक बिंदु पर प्रतिच्छेद नहीं करती है तो वह ग्राफ फलन का ग्राफ होता है। ठीक है, यदि दिए गए व्यंजक के ग्राफ को कोई भी कुछ भी चीज आपको दे रखी हो, यदि उसके ग्राफ को y अक्ष के समांतर खींची गई रेखा एक से अधिक बिंदु पर प्रतिच्छेद नहीं करती है तो वह ग्राफ फलन का ग्राफ होता है। ओके बच्चों, क्लियर? तो आप ग्राफ की सहायता से भी ये पहचान कर सकते हो कि दिया गया फलन है या नहीं है। ठीक है, क्लियर। अच्छा, इसके पश्चात मैंने आपको पिछली क्लास में फलनों के प्रकार बताए थे, जिसमें सबसे पहले नंबर पर था एक का एक ही फलन। मैंने बच्चों आपको यहाँ पे बताया कि एक का एक के साथ ही कनेक्शन होना चाहिए, एक का एक के साथ कनेक्शन है तो वो एक का एक ही फलन होगा। उसके पश्चात मैंने आपको बहु एक एक ही फलन के बारे में बताया, और बच्चों मैंने आपको बताया कि या तो फलन एक एक ही होगा या फिर बहु एक एक ही होगा, और मैंने इन दोनों के परीक्षण के लिए तीन आपको विधियां बताई हैं। पहली विधि क्या है? पहली विधि यह है कि हम लोग f ऑफ एक्स वन बराबर एफ ऑफ एक्स टू मान लेंगे, और फिर यदि यहां से हमारे पास में एक्स वन बराबर एक्स टू आ जाए तो फलन एक एक ही होगा, अन्यथा एक एक ही नहीं होगा। दूसरा तरीका बच्चों मैंने ये बताया कि यदि आप फलन का ग्राफ खींचें और एक्स अक्ष के समांतर खींची गई रेखा उस फलन के ग्राफ को ठीक एक बिंदु पर प्रतिच्छेद करे तो बच्चों वह फलन एक एक ही फलन होता है, और यदि एक से अधिक बिंदु पर प्रतिच्छेद करे तो वह बहु एक एक ही फलन होता है। ओके, और तीसरा तरीका मैंने आपको बताया था कि यदि f dash x greater than zero हो या f dash x less than zero हो तो इस कंडीशन में फलन एक एक ही होगा।
अन्यथा फलन बहुएकेकी होगा, ठीक है। तो ये मैंने बच्चों आपको तीन विधियां बताई थी एक एक की और बहुएकी की पहचान करने की। इसके बाद बच्चों मैंने आपको आच्छादक फलन और अंतःक्षेपी फलन के बारे में बताया। मैंने आपको बताया कि यदि फलन का परिसर उसके सहप्रांत के बराबर हो तो फलन क्या कहलाता है, आच्छादक। और अंतःक्षेपी जिसमें फलन का सहप्रांत और परिसर बराबर नहीं होते हैं, ठीक है। अच्छा बच्चों, आच्छादक और अंतःक्षेपी की परिभाषा क्या है? आच्छादक की परिभाषा ये है कि समुच्चय बी के अंतर्गत प्रत्येक अवयव का समुच्चय ए के किसी ना किसी अवयव के साथ में कनेक्शन होना जरूरी है। यदि कनेक्शन है प्रत्येक अवयव का तब वो आच्छादक होगा, और यदि किसी एक भी अवयव का कनेक्शन नहीं है तो वह अंतःक्षेपी होगा, ठीक है। अच्छा, अब बच्चों हम लोग आज पढ़ने वाले हैं फलनों का संयोजन। तो पहले हम लोग समझते हैं कि फलनों का संयोजन होता क्या है। तो जैसा कि बच्चों आप लोग क्लास में पेपर देने जाते हो, जैसे कि आप लोगों ने इलेवेंथ क्लास के पेपर दिए होंगे, ठीक है। तो मान लो आपने इलेवेंथ के पेपर दिए, ओके। अब आपका इलेवेंथ का वार्षिक परीक्षा चल रही है, ठीक है। तो मान लो एक तो समुच्चय आपकी क्लास के विद्यार्थियों का, ये तो आपकी क्लास के विद्यार्थियों का समुच्चय है। ये समुच्चय किसका समुच्चय है? विद्यार्थियों का समुच्चय। अब बच्चों आपके पेपर से पहले आपको कुछ रोल नंबर बताए जाते हैं। तो एक बी समुच्चय आपके रोल नंबर का समुच्चय, बी क्या है? बी आपके रोल नंबर का समुच्चय है, ठीक है। और बच्चों आपको पता है जब आपको कॉपी दी जाती है, आंसर शीट दी जाती है, तो उसके ऊपर एक फेक नंबर लिखा होता है, गलत नंबर लिखा होता है, जिसे जो आपका इन्वेस्ट इन्विजिलेटर होता है वो अपनी एक सीट के ऊपर लिखता है, है ना। एक आपका आंसर शीट का नंबर लिखा होता है, ठीक है। तो यहां पर मान लो एक सी समुच्चय है, ये बता रहा है मुझे answer sheet number, answer sheet number, okay. मान लो ये कोई मेरे पास में सी समुच्चय है। अब देखो एग्जाम में होता क्या है, एग्जाम में बच्चों आपका, आप बैठे होते हो, आपका रोल नंबर आपके पास होता है और आपको एक कॉपी दी जाती है, उसके ऊपर होता है आंसर शीट नंबर। अब जब आपको रिजल्ट आता है तो भाई डायरेक्टली आ जाता है ना। तो देखो आपने यहाँ पर थे और आपने पेपर किस रूप में दिया? आपने पेपर दिया इस रूप में। और किसी ऐसी टेक्निक के द्वारा, किसी ऐसी टेक्निक के द्वारा ये नंबर जो है वो इस रोल नंबर से अटैच हो गया। तो इसी को बच्चों हम लोग कहते हैं संयोजन। इसी को क्या बोलते हैं हम लोग? संयोजन कहते हैं कि भाई आपका कोई, आप खुद एक विद्यार्थी थे, आपको कोई स्पेसिफिक नंबर, रोल नंबर था और आपको आंसर शीट दी गई, उस पर एक रोल नंबर। अब आप क्लास पेपर पेपर रूम में बैठे हुए हो, आपके पास है आंसर शीट, आपने इसको भर दिया। अब आप देखते हो कि आपका जो रिजल्ट आता है वो रोल नंबर के हिसाब से आता है, ठीक है। तो देखो क्या किया हमने, हमने इन तीनों को एक दूसरे से रिलेट कर दिया। तो इसी को बोलते हैं बच्चों हम लोग संयोजन। क्या बोलते हैं इसी को? हम संयोजन कहते हैं, ठीक है। जैसे कि उदाहरण के तौर पर मान लो मेरे पास में एक बच्चा है राम, एक है श्याम, एक है मोहन, एक है राधा। ये चार मेरी क्लासरूम के बच्चे, ठीक है। अब मान लो राम का रोल नंबर है बारह हजार पांच, श्याम का रोल नंबर है ग्यारह हजार, सॉरी श्याम का रोल नंबर है बारह हजार एक सौ दस, मोहन का नंबर है ग्यारह हजार नौ सौ अस्सी और राधा का नंबर है बारह हजार, मान लो ये नंबर है, ठीक है, ये उनके रोल नंबर है। अब आंसर शीट के ऊपर कुछ ऐसे लिखा हुआ है, एक पांच चार तीन दो एक, एक छः चार चार दो चार, एक तीन दो तीन दो एक, एक चार चार एक चार एक, ये इस तरीके से लिखा हुआ है, ठीक है। अब मान लो कि राम का रोल नंबर है बारह हजार एक सौ दस, श्याम का रोल नंबर है ग्यारह हजार नौ सौ अस्सी, मोहन का रोल नंबर है बारह हजार पांच, राधा का नंबर है बारह हजार, ठीक है। और अब ऐसा सोचो कि बारह हजार एक सौ दस रोल नंबर वाले ने तेरह हजार एक लाख बत्तीस हजार तीन सौ इक्कीस आंसर शीट वाली कॉपी भरी, इसने भरी ये वाली, इसने भरी ये वाली और इसने भरी ये वाली, ठीक है। इस तरीके से आंसर शीट भरी गई। अब जब आपका रिजल्ट आता है तो आपका रिजल्ट देखो इससे आपके नाम से ये लिंकअप हो जाता है, राइट। अब कैसे हुआ ये लिंकअप? तो देखो बच्चों इसी को हम लोग बोलते हैं संयोजन। यहां पर देखो ये कोई फलन था, ये कोई फलन था, ये दो कोई फलन थे, ठीक है। एक फलन तो यहाँ से यहाँ में परिभाषित था और एक फलन यहाँ से यहाँ में परिभाषित था। हमने क्या किया, हमने एक ऐसा संयोजन निकाला कि हमने यहाँ से यहाँ में ही एक डायरेक्ट फलन को परिभाषित कर दिया, ठीक है। तो इसी को बोला जाता है बच्चों संयोजन, और इसी के बारे में आपको पढ़ना है, ठीक है। तो समझ में आया संयोजन क्या होता है? संयोजन होता है दो भिन्न भिन्न फलनों को जोड़ देना, ठीक है, एक दूसरे से कनेक्ट कर देना, उसे हम लोग बोलते हैं संयोजन। समझ में आया बच्चों संयोजन क्या होता है? हाँ बेटा, मैं गणितीय परिभाषा भी लिखने वाला हूं। समझ में आ गया? अभी उतना नहीं आया, चलो एग्जाम्पल द्वारा आएगा, ठीक है। तो देखो बच्चों, मान लो मेरे पास कोई फलन है f, जो कि a से b में परिभाषित है। एक फलन तो ये है, एक दूसरा फलन बच्चों g है जो कि मेरे पास b से c में परिभाषित है, ठीक है, ओके। अब मुझे इनका क्या निकालना है, इनका संयोजन करना है। तो देखो संयोजन क्या होता है। अब बच्चों संयोजन एफ ओ जी भी हो सकता है, जिसे हम f of g of x लिखते हैं, इस तरीके से भी हम इनको संयोजित कर सकते हैं। और जी ओ एफ भी हो सकता है, हम इनको ऐसे भी संयोजित कर सकते हैं, जिसे हम लोग g of f of x लिखते हैं, ठीक है। तो आपका संयोजन ऐसे भी हो सकता है और ऐसे भी हो सकता है, ठीक है। अब यहां पर देखिए कि होते क्या है, ठीक है। तो एफ ओ जी का मतलब क्या होता है? एफ ऑफ जी का मतलब होता है f of g of x, ठीक है। जैसे कि मान लो ये मेरे पास कोई समुच्चय ए है, ये समुच्चय बी है, और ये मान लो बच्चों कोई समुच्चय सी है, ठीक है। अब देखो समुच्चय ए से समुच्चय बी में हमारे पास में कोई फलन एफ है, ओके, और बी से सी में हमारे पास कोई फलन जी है, ओके बच्चों। अब एक फलन ए से सी में इस प्रकार परिभाषित होगा, किस प्रकार परिभाषित होगा बच्चों? इस प्रकार परिभाषित होगा कि G O F such that A to C, ठीक है। तो ये होता है फलनों का संयोजन, ओके। ये होता है बच्चों आपके फलनों का संयोजन। देखो हमारे पास कोई एक फलन है जो कि समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित है, और एक दूसरा फलन है जी जो कि बी से सी में परिभाषित है। तो एक फलन ऐसा होगा जो कि समुच्चय ए से सी में परिभाषित होगा, जिसे हम जी ओ एफ बोलते हैं, जी ऑफ एफ ऑफ एक्स कहते हैं, ठीक है। तो यही होता है बच्चों आपके फलनों का संयोजन। ओके, हमारे पास देखो तीन अलग-अलग समुच्चय थे। पहला फलन था ए से बी में, दूसरा फलन था बी से सी में। मुझे ए और सी में कनेक्शन करना था, तो इसके लिए मैंने एक नए फलन को परिभाषित किया जिसे मैंने जी ओ एफ नाम दिया। ओके बच्चों, मुझे ए से सी में संबंध करना था, तो इसके लिए मैंने एक नए फलन को परिभाषित किया और वो है मेरा जी ओ एफ। ओके, अब कुछ बच्चों के मन में यहाँ पे डाउट आ रहा होगा कि सर आपने जी ओ एफ क्यों लिखा, एफ ओ जी क्यों नहीं लिखा। तो उसके बारे में मैं बच्चों आपको बता देता हूं। देखो एफ ओ जी का मतलब क्या है, एफ ओ जी का मतलब है F of G of X, ठीक है। और जी ओ एफ का मतलब क्या है, जी ओ एफ का मतलब है G of F of X, ये मतलब है, ठीक है। अब मान लो मेरे पास कोई फलन है जो कि ए से बी में परिभाषित है एफ, एक दूसरा फलन जी है जो कि सी से डी में परिभाषित है, ठीक है। अब यहां पर एक चीज देखो कि जब मैं बात कर रहा हूं एफ ओ जी की, तो यहां पर अंदर क्या है, जी ऑफ एक्स, ठीक है। अब जी ऑफ एक्स क्या देगा बच्चों में, सहप्रांत देगा, ठीक है। तो यहां पर जो जी का सहप्रांत है, जी का सहप्रांत जो होगा वो बराबर होगा एफ के प्रांत के, ठीक है। तो यदि बच्चों आपका एफ ओ जी परिभाषित है, यहां पे लिखेंगे एफ ओ जी परिभाषित होने के लिए, एफ ओ जी परिभाषित होने के लिए जी का सहप्रांत बराबर होना चाहिए एफ के प्रांत के, ठीक है। अच्छा, और यदि बच्चों हम बात करें जी ओ एफ की, तो जी ओ एफ परिभाषित होगा, परिभाषित होगा यदि, अब देखो यहां पर एफ ऑफ एक्स का जो सहप्रांत है, एफ का सहप्रांत जो है वो जी के प्रांत के बराबर होना चाहिए, जी के प्रांत के बराबर होना चाहिए। यदि एफ का सहप्रांत बराबर होगा जी के प्रांत के, ओके। अब यहां पर काफी बच्चों को कंफ्यूजन हो जाता है कि सर एफ ओ जी में जी का सहप्रांत एफ के प्रांत के बराबर होगा या फिर जी का प्रांत एफ के सहप्रांत के बराबर होगा। तो बच्चों मैं आपको एक स्मार्ट तरीका बताता हूं। देखो जो लास्ट में आए ना, जो लास्ट में आए उसका ले लो लास्ट वाला भाग, ठीक है, उसका ले लो लास्ट वाला भाग, और जो पहले आए उसका ले लो पहला वाला भाग। देखो एफ क्या है हमारे पास, एफ ए से बी में परिभाषित है और जी सी से डी में परिभाषित है। चलो मैं एक बार फिर से बता देता हूं आपको, फिर से समझा देता हूं, ठीक है। तो देखो बच्चों, मैंने आपको बताया कि यदि एफ ओ जी परिभाषित है तो इसके लिए जी का सहप्रांत एफ के प्रांत के बराबर होना चाहिए, और यदि जी ओ एफ परिभाषित है तो एफ का सहप्रांत जी के प्रांत के बराबर होना चाहिए, ठीक है, तभी बच्चों आपका परिभाषित होगा। ठीक है बच्चों, ठीक है। हाँ, अब देखो बच्चों, इसके बाद मैं आपको बता रहा हूं ट्रिक इसको याद करने, क्योंकि बच्चों को यहां पर कंफ्यूज होता है कि सर किसका प्रांत किसके सहप्रांत के बराबर है, ये हमें याद नहीं होता है। तो इसके लिए मैं आपको एक ट्रिक बता रहा हूं। ट्रिक ये है कि यदि आपको देखना हो एफ ओ जी के लिए, तो सबसे पहले कौन आया, एफ। अब एफ का सबसे पहला समुच्चय लिख दो। एफ का सबसे पहला समुच्चय क्या है, ए, तो ए लिख दिया, ठीक है। बाद में कौन आया, जी, तो जी का बाद वाला समुच्चय लिख दो। बाद वाला समुच्चय क्या है, डी, तो ए बराबर होना चाहिए डी के, अर्थात एफ ओ जी परिभाषित होने के लिए एफ के प्रांत को जी के सहप्रांत के बराबर होना पड़ेगा। देखो ये चीज मैंने यहाँ पे लिखी थी, ठीक है। जी ओ एफ की बात करें तो पहले कौन आया, जी, तो जी का पहला समुच्चय क्या है, सी समुच्चय है। बाद में कौन आया, एफ, एफ का बाद वाला समुच्चय क्या है, बी है, तो सी बराबर होना चाहिए बी के, अर्थात जी का प्रांत एफ के सहप्रांत के बराबर होना चाहिए। देखो यहां पर भी ये लिखा हुआ है, जी का प्रांत एफ के सहप्रांत के बराबर, ठीक है। तो इस तरीके से बच्चों आप याद कर सकते हो कि कब एफ ओ जी परिभाषित होगा और कब जी ओ एफ परिभाषित होगा, ठीक है। तो अब बच्चों मैं आपको तीर आरेख द्वारा इनको समझाने जा रहा हूं। तो मान लो ये कोई समुच्चय ए है, ये कोई समुच्चय बी है और ये कोई समुच्चय सी है, ठीक है। एक फलन है जो कि समुच्चय ए से बी में परिभाषित है, एक दूसरा फलन है जो कि समुच्चय बी से सी में परिभाषित है जिसका नाम जी है, ठीक है। अब बच्चों इनका यदि हम संयोजन करें, जैसे कि मान लो यहां पर मेरे पास में ए बी सी डी है, यहां पर मेरे पास एक दो तीन चार है, यहां पर मेरे पास फर्स्ट सेकंड थर्ड एंड फोर्थ है, ठीक है। अब मान लो ए एक के साथ है, बी दो के साथ, सी तीन के साथ, डी चार के साथ है, एक फर्स्ट के साथ है, बी सेकंड के साथ है, सी थ्री थर्ड के साथ है, फोर फोर्थ के साथ है, इस प्रकार से, ठीक है। अब मुझे इन दोनों का संयोजन करना है तो वो क्या होगा, क्या होगा? देखो एफ ओ जी होगा या फिर जी ओ एफ होगा, ये आप मुझे बताइए, ठीक है। तो देखो यदि एफ ओ जी परिभाषित है तो इसके लिए एफ का प्रांत जी के सहप्रांत के बराबर होना चाहिए, अर्थात इसके लिए ए बराबर होना चाहिए किसके, ए किसके बराबर होना चाहिए, जी के सहप्रांत के। एफ किसके बराबर होना चाहिए, देखो एफ का प्रांत जी के सहप्रांत के बराबर होना चाहिए, मतलब ए डी के बराबर होना चाहिए, ठीक है। तो यदि मेरे पास में एफ कोई फलन है जो कि ए से बी में परिभाषित है और जी एक फलन है जो कि बी से सी में परिभाषित है, तो यहां पर यदि बच्चों एफ ओ जी परिभाषित होगा तो उसके लिए ए बराबर सी होना जरूरी है, ठीक है। तो एफ ओ जी तभी परिभाषित होगा जब ए बराबर हो सी के, ठीक है। तो यहां पर देखो मैं आपको तीर आरेख द्वारा समझा रहा था। हम्म, वेट बच्चों, हम्म, तो मान लो ये आपके पास कोई समुच्चय है, ये कोई समुच्चय और ये कोई समुच्चय है, ठीक है। ये ए समुच्चय है, ये बी समुच्चय है, ये सी समुच्चय है। यहां से यहां में एफ परिभाषित है, यहां से यहां में जी परिभाषित है, ठीक है। तो एफ कहां से कहां में परिभाषित है, ए से बी में, और जी कहां से कहां में परिभाषित है, बी से सी में। तो यहां पर देखो आप कि बी का सहप्रांत एफ के प्रांत के बराबर है, तो जी का पहला वाला भाग बराबर है तो पहले जी आएगा, एफ का दूसरा वाला भाग बराबर है तो बाद में एफ आएगा। तो जी ओ एफ कहां से कहां में परिभाषित हो जाएगा, ए से सी में परिभाषित हो जाएगा, ठीक है। अच्छा, यदि बच्चों हम बात करें कि जी सच that है बी से सी में और एफ सच that है ए से बी में, ठीक है, और मुझे एफ ओ जी परिभाषित चाहिए, तो इसके लिए एफ के प्रांत को जी के सहप्रांत के बराबर होना पड़ेगा। तो ये तब परिभाषित होगा जब ए बराबर होगा सी के। ठीक है, तो ये होता है बच्चों आपका फलनों का संयोजन। ओके, समझ में आया बच्चों आपको फलनों का संयोजन? इसको बच्चों में एक उदाहरण द्वारा समझते हैं। ठीक है, तो मैं आपके लिए एक उदाहरण लिख रहा हूं, उसके द्वारा हम इसको समझते हैं। तो चलो मैं यहीं पे एक उदाहरण लिख लेता हूं। ठीक है, हाँ, तो मान लो बच्चों मैंने एफ ऑफ एक्स बराबर लिया है एक्स स्क्वायर, ठीक है, और एफ जो है ना वो आपका समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित है। ओके, अब एक मैंने जी ऑफ एक्स लिया है, ये बराबर है आपके टेन एक्स के, ठीक है, और जी जो है वो आपका बी से सी में परिभाषित है। ठीक है, तो यहां पर आप एफ ओ जी निकालोगे, जी ओ एफ निकालोगे, यहां पर लिख लेगा जी ओ एफ। ठीक है, तो जी ओ एफ ऑफ एक्स बराबर क्या हो जाएगा, ये बराबर होता है बच्चों आपके जी ऑफ एफ ऑफ एक्स के। ठीक है, अब आपको इसका मान ज्ञात करना है ना, तो जैसे बच्चों आपने ग्यारहवीं क्लास में एफ ऑफ एफ ऑफ एक, एफ ऑफ एफ ऑफ दो के मान निकाले थे, सेम इसका मान भी निकल जाएगा। कैसे, देखो यहाँ पर एफ ऑफ एक्स की जगह क्या रख दो, एक्स स्क्वायर, तो ये हो गया जी ऑफ एक्स स्क्वायर। अब जी ऑफ एक्स है आपका, उसमें एक्स की जगह पर एक्स स्क्वायर रख दो, तो ये हो जाएगा टेन एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो ये आपके पास जी ओ एफ ऑफ एक्स आ गया। ओके, तो इस प्रकार से बच्चों हम फलनों का संयोजन करते हैं। ओके, अब जैसे मान लो मैं आपसे ये कहूं कि जी ऑफ एक्स बराबर है दो एक्स के और एफ ऑफ एक्स बराबर है एक्स स्क्वायर के, आ और जी जो है वो आपका ए से बी में परिभाषित है और एफ जो है वो बी से सी में परिभाषित है। तो यहां पर देखो फलन का प्रांत, एफ का प्रांत जी के सहप्रांत के बराबर है, तो यहां पर होगा आपका जी ओ एफ परिभाषित। तो जी ओ एफ क्या हो जाएगा, sorry F O G, F O G क्या हो जाएगा, F of G of X. अब यहां पर हो जाएगा ये F of G of X की जगह टू एक्स आ गया, ये हो जाएगा अब टू एक्स का होल स्क्वायर, तो ये हो गया फोर एक्स स्क्वायर। ठीक है, तो इस प्रकार से बच्चों हम फलनों का संयोजन करते हैं। ओके, अब बच्चों हम लोग चलते हैं आज की दूसरी क्विज पर। तो ये रही आपके सामने आज की दूसरी क्विज।
मान लीजिए f कोई फलन है जो कि r से r में परिभाषित है, f of x बराबर x to the power four है, तो आपको बताना है इनमें से कौन सा विकल्प सही है। सही विकल्प के बारे में बच्चों मुझे बताइए। समझ में आ रहा है ना सही बच्चों को? देखो बच्चों, आप लोग जब उदाहरण करोगे ना तो आपको और अच्छे से समझ में आएगा। बच्चों आपका समय हो चुका है यहाँ पर समाप्त। अब देखो x ऑफ x बराबर क्या है, x की घात चार। आपको यह बताना है कि यह फलन कैसा है, ठीक है, एक एक ही है, आच्छादक है, एक एक ही है या नहीं है, इसके बारे में आपको बताना है, ठीक है। तो देखो f ऑफ x बराबर है x की घात चार। बच्चों यदि आप यहां पर x बराबर माइनस एक रखोगे तो f of minus एक बराबर भी एक आएगा, और यदि आप x बराबर एक रखोगे तभी भी बच्चों आपको f of एक एक ही मिलेगा। तो x के दो अलग अलग मानों पर हमारे पास एक ही मान प्राप्त हो रहा है, मतलब इन दो का एक के साथ ही संबंध है, तो ये एक एक ही नहीं है, एक एक ही नहीं है। उसके अलावा बच्चों यदि आप इसका परिसर निकालोगे तो देखो f of x बराबर हो जाएगा एक्स स्क्वायर और इस पूरे की घात दो। अब बच्चों हम लोग जानते हैं एक्स स्क्वायर क्या होता है, जीरो से लेकर के अनंत के बीच होता है, धनात्मक संख्या होती है। अब धनात्मक संख्या का यदि आप वर्ग करोगे तो वो भी धनात्मक ही आएगा, मतलब इसका परिसर जीरो से अनंत तक होगा, ठीक है। अब यहां पर क्या दे रखा है, सहप्रांत पूरा आर, तो यहां पर ऋणात्मक संख्या है तो आ ही नहीं सकती ना, तो इसका मतलब ये आच्छादक भी नहीं है, तो एक एक ही भी नहीं है और आच्छादक भी नहीं है। किसी भी संख्या की चार घात ऋणात्मक नहीं होती, ठीक है, तो आच्छादक भी नहीं है, तो एफ न तो एक एक ही न आच्छादक है। अच्छा बच्चों यहां से आपने एक चीज नोटिस करी कि यदि हम बात करें एफ ऑफ एक्स बराबर एक्स स्क्वायर की, तो यह भी न तो एक एक ही होता है न आच्छादक होता है। ए आर से आर में, आर से आर में ये ना तो एक एक ही होता है ना आच्छादक होता है, ठीक है। इसी प्रकार x की घात चार भी ना एक एक ही होता है ना आच्छादक होता है आर से आर में। तो इसका मतलब बच्चों हम यहाँ पे एक निष्कर्ष निकाल सकते हैं कि जितने भी समफलन होते हैं वो आर से आर में न तो एक ही होते हैं न ही आच्छादक होते हैं, ठीक है। जितने भी समफलन होते हैं वो आर से आर में न तो एक एक ही होते न आच्छादक होते हैं, परंतु बच्चों इसका उल्टा सही नहीं है, ठीक है। यदि आप ये बोलने लग जाओ कि भाई कोई भी फलन जो एक एक ही नहीं है और आच्छादक नहीं है वो समफलन होगा, तो ये गलत है, ठीक है, ये गलत होगा। ओके बच्चों, तो आपको केवल इतना सा याद रखना है कि प्रत्येक समफलन न तो एक एक ही होता है न आच्छादक होता है वास्तविक संख्याओं के समुच्चय में। ओके बच्चों, ओके, सबका करेक्ट है, ओके ठीक है। अब बच्चों हम लोग उदाहरण करते हैं संयोजन के, ठीक है। तो यहां पर देखो एक फलन दिया गया है दो तीन चार पांच, जो कि तीन चार पांच नौ तक परिभाषित है। इसी तरीके से एक फलन ये दिया गया है, ठीक है। अब दो फलन इस प्रकार है कि एफ ऑफ दो बराबर तीन, एफ ऑफ तीन बराबर चार, इस प्रकार से, ठीक है। तो आपको जी ओ एफ ज्ञात करना है। अब कैसे ज्ञात करेंगे, ध्यान से समझना। तो सबसे पहले तो बनाए बच्चों मैंने तीन समुच्चय। पहला समुच्चय है दो तीन चार पांच का, यहां पर मेरे पास है तीन चार पांच नौ। अब यहां पर तीन चार पांच नौ आगे, यहां है सात ग्यारह और पंद्रह, ठीक है। ये मेरे पास समुच्चय ए मान लो, इसे बी मान लो, इसे सी मान लो, ठीक है। अब ए से बी में एक फलन एफ है और बी से सी में एक फलन जी है, ठीक है। तो एफ कहां से कहां में परिभाषित हो रहा है, ए से बी में, और जी कहां से कहां में परिभाषित हो रहा है, बी से सी में। तो यहां पर देखो जी का जो प्रांत है वो एफ के सहप्रांत के बराबर है, तो इसका मतलब हमारे पास परिभाषित होगा जी ओ एफ, ठीक है, जी ओ एफ। और कहां से कहां में परिभाषित होगा, ये होगा आपके ए से सी में परिभाषित, ठीक है। अब होगा क्या वो समझो, ठीक है। तो पहले देखो बच्चों एफ ऑफ दो बराबर रखने पर मुझे क्या मिल रहा है, तीन मिल रहा है। एफ ऑफ दो पर मुझे मिल रहा है तीन, तो दो का कनेक्शन किसके साथ है, तीन के साथ है। तीन रखने पर चार मिल रहा है, तीन का कनेक्शन चार के साथ है। चार और पांच रखने पर पांच मिल रहे हैं, चार रखने पर भी पांच मिल रहा है, पांच रखने पर भी मुझे पांच मिल रहा है, ठीक है। अब आ जाते हैं जी पर, तो तीन रखने पर सात मिल रहा है, चार रखने पर भी सात मिल रहा है, पांच रखने पर ग्यारह मिल रहा है और नौ रखने पर भी ग्यारह मिल रहा है, ठीक है। तो ये हमारे पास कनेक्शन हो गए। अब जी ओ एफ देखते हैं, जी ओ एफ क्या होगा, ठीक है। तो जी ओ एफ की अब हम बात करते हैं। जी ओ एफ ये बच्चों कहां से कहां में परिभाषित होगा, समुच्चय ए से समुच्चय सी में परिभाषित होगा। अर्थात जी ओ एफ का जो प्रांत होगा वो तो समुच्चय ए होगा और सहप्रांत जो होगा वो समुच्चय सी होगा, ठीक है। अच्छा, अब प्रांत ए के अंदर कौन कौन से अवयव है, ए के अंदर बच्चों हमारे पास अवयव है दो तीन चार पांच, ठीक है। तो यहां पर इसका मतलब मुझे जी ओ एफ ऑफ दो निकालना है एक, तो एक मुझे जी ओ एफ ऑफ तीन निकालना है, एक मुझे जी ओ एफ ऑफ चार निकालना है, एक मुझे जी ओ एफ ऑफ पाँच निकालना है। ये बच्चों मुझे मान चाहिए, ठीक है। तो मेरे पास जी ओ एफ आ जाएगा, ठीक है। अब देखो जी ओ एफ ऑफ दो क्या होगा, ये हो जाएगा जी ऑफ एफ ऑफ दो के बराबर, इसके बराबर हो जाएगा। अब एफ ऑफ दो का मान देखो क्या है, एफ ऑफ दो का मान है तीन के बराबर, तो ये मेरे पास क्या हो जाएगा, जी ऑफ तीन। अब जी ऑफ तीन किसके बराबर है, देखो जल्दी से, जी ऑफ तीन किसके बराबर है, जी ऑफ तीन बराबर है सात के, ठीक है। तो ये बराबर हो गया सात के। इसका मतलब दो का कनेक्शन किसके साथ है, सात के साथ, ठीक है। तो अब मैंने देखो यहां पर बनाया समुच्चय ए, यहां पर बनाया समुच्चय सी। ए में क्या क्या है, दो, तीन, चार और पांच। और सी में क्या है मेरे पास, सी में है मेरे पास सात, ग्यारह, पंद्रह, सात, ग्यारह और पंद्रह। ओके, अब पहले दो का कनेक्शन किसके साथ आया, सात के साथ। ऐसे बच्चों तीन का कनेक्शन निकालेंगे। अब देखो ये क्या हो जाएगा, ये हो जाएगा जी ऑफ एफ ऑफ तीन। अब देखो एफ ऑफ तीन का मान कितना था, एफ ऑफ तीन का मान था हमारे पास चार, तो यहां पर हो जाएगा ये चार, जी ऑफ चार, ठीक है, जी ऑफ चार हो जाएगा बच्चों मेरे पास ये। अब जी ऑफ चार का मान देखो क्या था, जी ऑफ चार का मान भी मेरे पास सात था, तो इसका मतलब ये भी मेरे पास सात आ जाएगा, ठीक है। ऐसे ही हम लोग जी ऑफ एफ ऑफ चार निकालेंगे। अब एफ ऑफ चार देखो क्या था, एफ ऑफ चार था बच्चों हमारे पास में पांच, तो ये मेरे पास हो गया जी ऑफ पांच के बराबर। अब जी ऑफ पांच किसके बराबर था, जी ऑफ पांच बराबर था ग्यारह के, तो यहां पर ये मेरे पास आ जाएगा बराबर में ग्यारह। ओके, ऐसे बच्चों हम निकालेंगे जी ऑफ एफ ऑफ पांच। अब एफ ऑफ पांच बराबर भी क्या था, क्या था बच्चों, एफ ऑफ पांच बराबर, एफ ऑफ पांच बराबर हमारे पास पांच था, ठीक है। तो यहां पर हो गया पांच और जी ऑफ पांच भी ग्यारह के बराबर था। इसका मतलब तीन का कनेक्शन है सात के साथ। ओके, चार का, सॉरी दो का कनेक्शन गलत लिख दिया हमने, तीन का नहीं दो का कनेक्शन, ठीक है।
ठीक है, तुम्हारे पास देखो क्या आया, हमारे पास दो तीन चार पांच था ना यहाँ पे, दो तीन चार पांच, दो तीन चार और पांच, इनका कनेक्शन किसके साथ आया? इनका कनेक्शन आया बच्चों हमारे पास में, दो का कनेक्शन किसके साथ आया? सात के साथ, तो दो का कनेक्शन हो गया सात के साथ, तीन का कनेक्शन भी सात के साथ आया, चार का कनेक्शन किसके साथ आया हमारे पास? चार का कनेक्शन आया हमारे पास ग्यारह के पास, तो सात ग्यारह पंद्रह थे ना यहाँ पे, हम्म, चार का कनेक्शन ग्यारह के साथ आया, पांच का कनेक्शन भी ग्यारह के साथ आया, तो ये हमारे पास हो गया जी ओ एफ। ठीक है, तो इस प्रकार से बच्चों आप फलनों का संयोजन करते हैं। ओके, थोड़ा टेक्निकल इशू आ रहा है बच्चों, और कुछ नहीं है। उदाहरण समझ में नहीं आया, चलो बेटा फिर से समझाता हूं, फिर से ध्यान से समझना। देखो बच्चों, हमें एफ एक फलन दिया गया है जिसका प्रांत है दो तीन चार पांच और सहप्रांत है तीन चार पांच नौ। ऐसे एक दूसरा फलन दिया गया जी जिसका प्रांत है तीन चार पांच नौ और सहप्रांत है सात ग्यारह पंद्रह। अब ये फलन इस प्रकार है कि ये हमें कुछ मान दे रखे हैं, ठीक है, तो हमें जी ओ एफ ज्ञात करना है। तो बच्चों एफ हमारा समुच्चय ए से समुच्चय बी में परिभाषित है, जी हमारा बी से सी में परिभाषित है। अब यहां पर देखो जी का प्रांत एफ के सहप्रांत के बराबर है, तो जी ओ एफ परिभाषित होगा और वो कहां से कहां परिभाषित होगा? समुच्चय ए से समुच्चय सी में परिभाषित होगा। ओके, अब जी ओ एफ समुच्चय ए से समुच्चय सी में परिभाषित है, इसका मतलब जी ओ एफ का प्रांत क्या है? समुच्चय ए, सहप्रांत क्या है? समुच्चय सी। ठीक है, अब प्रांत में अवयव कौन कौन से हैं? प्रांत में अवयव हैं दो तीन चार और पांच। तो इसके लिए फिर बच्चों मैंने निकाला सबसे पहले जी ऑफ एफ ऑफ दो का मान, जी ऑफ एफ ऑफ तीन का मान, जी ऑफ एफ ऑफ चार का मान और जी ऑफ एफ ऑफ पांच का मान। ठीक है, अब देखो एफ ऑफ दो का मान कितना था? एफ ऑफ दो का मान था बच्चों हमारे पास में तीन। ठीक है, एफ ऑफ दो का मान कितना था? तीन था। एफ ऑफ तीन का मान चार था, चार का मान पांच था, पांच का मान पांच था। ठीक है, तो एफ ऑफ दो का मान था तीन, तो ये हो गया जी ऑफ तीन। एफ ऑफ तीन का मान था चार, तो ये हो गया जी ऑफ चार। ये हो गया आपके पास जी ऑफ पांच, ये हो गया जी ऑफ पांच।
अब जी ऑफ तीन का मान कितना आया था? जी ऑफ तीन का मान बच्चों में दिया गया था सात, जी ऑफ चार का मान भी सात दिया हुआ था, जी ऑफ पांच और जी ऑफ नौ के मान मुझे ग्यारह दे रखे थे, ठीक है। तो ये हो गया सात, ये हो गया सात, ये हो गया मेरे पास में ग्यारह, ये भी मेरे पास ग्यारह हो गया, ठीक है। तो इसका मतलब दो का कनेक्शन किसके साथ है? सात के साथ, तीन का कनेक्शन सात के साथ, चार का कनेक्शन ग्यारह के साथ, पांच का कनेक्शन ग्यारह के साथ। तो यही मैंने आपको यहाँ पर तीर आरेख द्वारा समझा दिया, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग जी ओ एफ ज्ञात करते हैं। चलो एक और उदाहरण देखते हैं। ये आपके पास में एक उदाहरण और है, ठीक है। यहां पर देखो बच्चों, एफ एक फलन है जो कि एक तीन चार में परिभाषित है से एक दो पांच में परिभाषित है। जी एक दूसरा फलन है जो कि एक दो पांच से एक तीन में परिभाषित है। तो यहां पर देखो, यदि मैं इसको समुच्चय ए, इसे समुच्चय बी मान लूं, इसे समुच्चय बी, इसे समुच्चय सी मान लूं, तो एफ क्या हो गया हमारे पास? ए से बी में। जी क्या हो गया? बी से सी में। अब यहां पर फिर से देखो, जी का प्रांत एफ के सहप्रांत के बराबर है, तो जी ओ एफ परिभाषित होगा कहां से कहां में? ए से सी में परिभाषित होगा, ठीक है। तीर आरेख बनाते हैं अब। चलो, ये समुच्चय ए है, ये समुच्चय बी है, ये समुच्चय सी है। यहां पर है एक तीन चार, यहां पर है एक दो पांच और यहां पर है एक और तीन, ठीक है। अब एफ क्या दिया हुआ मैं? एक दो तीन पांच चार एक, मतलब एक का दो के साथ है, तीन का पांच के साथ है और चार का संबंध एक के साथ है, ठीक है। और जी क्या दिया गया? एक तीन दो तीन पांच एक, एक का तीन के साथ है, दो का तीन के साथ है, पांच का एक के साथ है। तो ये हमें जी दे रखा है, ठीक है। ये एफ है, ये हमें जी है। निकालना क्या है बच्चों हमें? जी ओ एफ, ठीक है। तो जी ओ एफ का प्रांत क्या होगा? ए होगा। अब देखो जी ओ एफ जिसका प्रांत है ए, सह प्रांत है सी, अर्थात जी ओ एफ कहां से कहां में होगा? देखो समुच्चय ए क्या है आपका? समुच्चय ए है बच्चों आपका एक तीन चार, ये आपका समुच्चय ए, एक तीन और चार। और समुच्चय सी क्या है आपका? समुच्चय सी है आपका एक और तीन, तो ये हो गया एक और तीन, ठीक है। अब मुझे सबसे पहले चाहिए जी ओ एफ ऑफ एक का मान, तो ये हो जाएगा जी ऑफ एफ ऑफ एक के, ठीक है। अब एफ ऑफ एक का मान देखो क्या है, एक का किसके साथ कनेक्शन है? दो के साथ, तो यहां पर ये हो जाएगा मेरे पास जी ऑफ़ दो के बराबर। और जी ऑफ़ दो किसके बराबर है? देखो जी ऑफ़ दो किसके बराबर है? तीन के। तो ये बराबर हो जाएगा मेरे पास तीन के। ठीक है? मतलब एक का तीन के साथ कनेक्शन है तो एक का कनेक्शन हो गया तीन के साथ। ऐसे ही हम जी ओ एफ़ ऑफ़ तीन निकालेंगे तो ये हो जाएगा जी ऑफ़ एफ़ ऑफ़ तीन के बराबर। अब एफ़ ऑफ़ तीन का मान देखो कितना है, एफ़ ऑफ़ तीन का मान है पाँच के बराबर, तो ये हो जाएगा मेरे पास जी ऑफ़ पाँच के बराबर। अब देखो पाँच का कनेक्शन जी में किसके साथ है? एक के साथ, तो यहाँ मेरे पास आ जाएगा एक। ठीक है, मतलब तीन का कनेक्शन एक के साथ है, तो तीन का कनेक्शन हो गया एक के साथ। ठीक है, अब निकालेंगे जी ओ एफ़ ऑफ़ चार, तो ये बराबर हो जाएगा जी ऑफ़ एफ़ ऑफ़ चार के। अब एफ़ ऑफ़ चार का मान देखो क्या है, चार का कनेक्शन किसके साथ है? एफ़ में, एक के साथ है। ठीक है, तो ये मेरे पास हो जाएगा जी ऑफ़ एक के बराबर, और एक का कनेक्शन किसके साथ है? तीन के साथ है। ठीक है, एक का कनेक्शन तीन के साथ है। तो इसका मतलब बच्चों हमारे पास ये निष्कर्ष निकला लास्ट में कि चार का संबंध तीन के साथ है, तो चार का हो गया कनेक्शन तीन के साथ, तो ये आपके पास जी ओ एफ आ गया। ठीक है, तो जी ओ एफ आप क्या लिख सकते हो? जी ओ एफ आप लिख सकते हो एक का कनेक्शन है दो की, एक का कनेक्शन है तीन के साथ, एक कॉमा तीन, तीन का कनेक्शन है एक के साथ, और चार का कनेक्शन है तीन के साथ। ठीक है, तो इस प्रकार से आप एफ ओ जी और जी ओ एफ ज्ञात करते हो। ओके बच्चों, ओके क्लियर बच्चों। अब बच्चों आज की इस क्लास को हम लोग यहीं पे समाप्त करने जा रहे हैं, बाकी की बातें हम नेक्स्ट क्लास में डिस्कस करेंगे। ठीक है, तो आज की क्लास में हमने फलनों का संयोजन देखा और उस पर आधारित कुछ प्रश्न डिस्कस किए। अब ये बच्चों आपका होमवर्क है, इस होमवर्क को आप लिख लीजिए, आपको ये करना है। ओके, अब बच्चों अगली क्लास में भी हम लोग फलनों का संयोजन ही देखेंगे। ठीक है, तो I think आज की क्लास में आपको थोड़ा कम समझ में आया होगा, कोई नहीं, हम नेक्स्ट क्लास में पूरी ट्राई करेंगे कि आपको अच्छे से समझ में आ जाए। ओके बच्चों।